स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे प्यारे से खूबसूरत से चैनल में जिसका नाम है JR College. जैसा कि आपको पता है कि इस चैनल के ऊपर हम लोग ने स्टार्ट कर दिया है हमारे 11th और 12th standard को पढ़ाना, सही है। और मैं आप लोग को पढ़ा रहा हूं एज अ बायोलॉजी सब्जेक्ट, सही है। हम लोग ने स्टार्ट कर दिया था हमारे 12th Biology का लेसन नंबर 5, जिसका नाम क्या है, origin and evolution of life, जिसके बारे में अंदर, जिस लेसन के अंदर हम लोग बहुत सारी चीजों के बारे में बात कर रहे थे, जैसे हमारा ओरिजिनेशन कैसे हुआ, हमारी अर्थ का ओरिजिनेशन कैसे हुआ होगा, सही है। फिर उसके बाद जब एक लाइफ ओरिजिनेट हो गई, उसके बाद उस लाइफ का एवोल्यूशन कैसे हुआ, मतलब जो सबसे पहला ऑर्गेनिज्म फॉर्म हुआ होगा ना, आगे वो चल के कैसे इवॉल्व हुआ और कैसे इतने सारे अलग अलग प्रकार के ऑर्गेनिज्म बनते हैं। हम लोग पढ़ते हैं ना किंगडम एनिमेलिया में कि इतने सारे अलग अलग टाइप के फाइलम हैं, इतने अलग अलग टाइप के एनिमल्स हैं, तो ये सारे के सारे एनिमल्स कैसे बने, ये सारे के सारे ऑर्गेनिजम्स कैसे बने, कैसे इनका एवोल्यूशन हुआ, वो हम लोग जान रहे हैं इस चैप्टर के अंदर, that is origin and evolution of life. इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी आप लोग को चार लेक्चर नहीं सॉरी तीन लेक्चर बना के दे दिया है, ये है चौथा लेक्चर, ठीक है। इसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे, देखो इसके अंदर हम लोग मेनली क्या पढ़ने वाले हैं, एविडेंसेस पढ़ेंगे, ठीक है। Evidences of evolution, evolution के कुछ एविडेंस। अभी देखो, अभी तक हम लोग ने थियरीज ऑफ एवोल्यूशन पढ़े हैं, सही है। मैंने आप लोगों को कुछ थियरीज दी थी, मैंने आप लोगों को कुछ चीजें बताई थी कि हाँ ऐसे ऐसे एवोल्यूशन हुआ होगा। फिर आप लोगों के मन में ख्याल आया होगा कि यार सर इतनी जो चीजें आप बता रहे हो, क्या इसका कोई प्रूफ है, क्या इसका कोई एविडेंस है कि हाँ ऐसी ही चीजें हुई होंगी? तो हाँ, इसके काफी सारे प्रूफ अवेलेबल है और वो सारे प्रूफ आप लोग को आज मैं इस लेक्चर के थ्रू बताने वाला हूं, सही है। तो आज हम लोग एविडेंसेस ऑफ एवोल्यूशन पढ़ेंगे, साथ ही साथ एक बहुत ही छोटा सा प्यारा सा टॉपिक एक और है स्पेसिएशन, इसको भी कवर करने की कोशिश करेंगे आज इस लेक्चर के अंदर, ठीक है। सो लेक्चर स्टार्ट करते हैं। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आपको एक छोटी सी बात बताना चाहता हूं कि हमारा जो JR Tutorials का एप्लीकेशन है, अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो जरूर से डाउनलोड कर लेना इस एप्लीकेशन को। देखो सबसे पहली बात क्या है कि आप लोग को वहां पे नोट्स मिलेंगे, ठीक है, मिलते रहेंगे धीरे धीरे आप लोग को नोट्स। फिर वहां पे आप लोग को क्वेश्चन पेपर मिलेंगे, जब आपका एग्जाम नजदीक आएगा तो आप लोग के लिए बहुत सारे प्रैक्टिस पेपर हम लोग डालेंगे वहां पे, ताकि आप लोग चीजें प्रैक्टिस करते रहें और आपका जो क्वेश्चन आंसर लिखने का हैबिट है वो भी डेवलप हो, सही है। उसके बाद अगर आप लोग को मुझसे कोई डाउट है, ठीक है, मुझसे कोई बातें करना चाहते हो, अगर आपको मुझे कोई फीडबैक भी देना है तो आप लोग आ सकते हो मेरे इंस्टाग्राम पे, ये मेरे इंस्टाग्राम का आईडी है, ठीक है। आप यहाँ पे आके मुझे मैसेज कर सकते हैं, मुझे फॉलो कर सकते हैं। बहुत सारे बच्चे वहां पे आते हैं, ठीक है, वहां पे आते हैं, बहुत सारे बच्चे मुझे कनेक्ट हो चुके हैं। तो अगर आप भी मुझसे कनेक्ट होना चाहते हो तो आके इस आईडी पे मुझे फॉलो कर लेना। चलो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर, ठीक है। लेक्चर स्टार्ट करते ही देखो मैंने आप लोग को ये चार्ट बताया था स्टार्टिंग में लेसन में, और हम लोग ने एवोल्यूशन स्टार्ट किया हुआ था, हम लोग एवोल्यूशन पढ़ रहे थे ना। एवोल्यूशन में मैंने आप लोग को थियरीज पढ़ा दी, ठीक है, जितनी भी थियरीज थी वो सारी थियरी मैंने आप लोग को पढ़ा दी। Modern synthetic theory of organic evolution वो आप लोग को मैंने पढ़ाया हुआ था, वो सबसे मेन थियरी है जिसे आज तक हम लोग माना जाता है, सही है। उसके बाद मैंने आप लोग को हार्डी विनबर्ग इक्विलिब्रियम के बारे में बताया हुआ है, ठीक है। हार्डी विनबर्ग इक्विलिब्रियम भी बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, आपके एग्जाम में काफी बार पूछा जा जाता है, सही है। तो इसको भी ध्यान से पढ़ना है, जो मैंने आप लोगों को लास्ट वाले लेक्चर में पढ़ाया था। आज हम लोग फोकस करेंगे बच्चों इस एविडेंस के ऊपर, ठीक है। इस एविडेंस के बारे में हम लोग बातें करेंगे, एवोल्यूशन की। आखिरकार एवोल्यूशन हुआ है तो उसके कुछ प्रूफ भी तो मार्केट में अवेलेबल होना चाहिए, ठीक है, उसके नेचर में कुछ प्रूफ दो भैया हमको, सही है। तो इसके ऊपर हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना सबसे पहला टॉपिक आज के लेक्चर का, that is evidences of evolution, सही है, कि कैसे कैसे एवोल्यूशन हुआ है और उसके कुछ सबूत दिए जाने चाहिए। तो कुछ एविडेंसेस मैं आप लोग को बताऊंगा। देखो हम लोग यहाँ पे मेनली तीन ग्रुप ऑफ एविडेंस के बारे में बात करेंगे। सबसे पहला जो एविडेंस है वो है पेलेंटोलॉजिकल एविडेंस। ध्यान दो, पेलेंटोलॉजिकल एविडेंस या फिर पेलेंटोलॉजी के बारे में हम लोग बात करेंगे। पेलेंटोलॉजी क्या है धीरे धीरे मैं आप लोगों को बताऊंगा। फिर उसके बाद हम लोग बात करेंगे बच्चों कनेक्टिंग लिंक पे, ठीक है, फिर उसके बारे में हम लोग बात करेंगे कनेक्टिंग लिंक, और इसी में एक और ब्रैकेट देखिए लिखा हुआ है मिसिंग लिंक। हालांकि मिसिंग लिंक और कनेक्टिंग लिंक में थोड़ा सा डिफरेंस है, इन दोनों को आप लोग सेम सेम मत समझना। आपके बुक में इसको सेम सेम दे दिया हुआ है बट ऐसा नहीं है। कनेक्टिंग लिंक और मिसिंग लिंक में थोड़ा सा डिफरेंस है, मैं आप लोग को पढ़ाऊंगा उसके बाद बताता हूं, ठीक है। और उसके बाद हम लोग थर्ड पढ़ेंगे बच्चों मॉर्फोलॉजी, ठीक है, मॉर्फोलॉजी के बारे में बात करेंगे। मॉर्फोलॉजी मतलब एक्सटर्नल स्ट्रक्चर, ठीक है, स्ट्रक्चर्स के बारे में बात करेंगे कि कोई भी ऑर्गेनिज्म कैसा एग्जिस्ट कर रहा है, किस टाइप का स्ट्रक्चर है, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे, किसके, उसके मॉर्फोलॉजी में, सही है। अब देखो मॉर्फोलॉजी में भी कुछ और बहुत सारी चीजें हम लोग को पढ़नी है, जैसे जैसे एनाटॉमिकल एविडेंस, ठीक है, होमोलॉजिकल एविडेंस, और भी बहुत सारी चीजें हैं, तो वो मैं आप लोग को पढ़ाऊंगा। वो किसके अंदर आएगा, आपके मॉर्फोलॉजी के अंदर आएगा। फिर उसके अंदर हम लोग को पढ़ना है वेस्टिजियल ऑर्गन के बारे में, वेस्टिजियल ऑर्गन क्या है, सही है। फिर कुछ मॉलिक्यूलर एविडेंस भी है, वो सारी चीजें आज हम लोग इस लेक्चर के अंदर कंटिन्यू करने वाले हैं। समझ में आ रही बात? तो क्या क्या पढ़ना है अपने को, देखो सबसे पहले अपने को क्या पढ़ना है, that is palaeontological evidence, palaeontological evidence पढ़ना है। दूसरा टॉपिक अपने को क्या पढ़ना है, कनेक्टिंग लिंक, जिसे हम लोग मिसिंग लिंक भी कहते हैं, बट थोड़ा सा डिफरेंस है दोनों वर्ड के बीच में, पढ़ाऊंगा मैं आप लोगों को क्या होता है। और लास्ट हम लोग को पढ़ना है मॉर्फोलॉजी, ठीक है। मॉर्फोलॉजी मतलब एक्सटर्नल स्ट्रक्चर, ठीक है, एक्सटर्नल स्ट्रक्चर के बारे में हम लोग बातें करेंगे, ठीक है, उसके एक्सटर्नल स्ट्रक्चर के बारे में हम लोग काफी सारे बातें करेंगे। तो ये तीन पॉइंट, ये जो तीन पॉइंट हम लोग को पढ़ने हैं, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं हमारे लिए। क्लियर है? क्लियर है, समझ में आ रहा है? ठीक है, समझ में आ रहा है, ओके, चलो समझते हैं। उसके बाद अगर हम लोग बात करें मॉर्फोलॉजी में, तो मॉर्फोलॉजी में हम लोग पढ़ेंगे होमोलोगस ऑर्गन के बारे में, ठीक है, इसके अंदर हम लोग पढ़ेंगे होमोलोगस ऑर्गन के बारे में। फिर हम लोग पढ़ेंगे एनालॉगस ऑर्गन के बारे में, सही है, सही है, समझ रहे हो। मॉर्फोलॉजी में हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे होमोलोगस ऑर्गन के बारे में, फिर हम लोग पढ़ेंगे एनालॉगस ऑर्गन के बारे में, फिर नेक्स्ट थर्ड हम लोग क्या पढ़ेंगे, हाँ, वेस्टिजियल ऑर्गन के बारे में, वेस्टिजियल ऑर्गन्स के बारे में पढ़ेंगे। और लास्ट फोर्थ टॉपिक यानी डी, हम लोग क्या पढ़ेंगे, दैट इज मॉलिक्यूलर एविडेंस।
सही है, ठीक है। तो इतनी चीजें आज हम लोग को यहाँ पे कवर करनी है। इसके साथ साथ एक और टॉपिक है स्पेसिएशन, उसको भी आज हम लोग खत्म करने का ट्राई करेंगे, ठीक है। लेकिन मोटा मोटा हम लोग क्या पढ़ना है, देखो सबसे पहले पेलेंटोलॉजी, कनेक्टिंग लिंक, ठीक है, मॉर्फोलॉजी, और उसके बाद मॉर्फोलॉजी के अंदर ये चार चीजें। सबसे पहला क्या, होमोलोगस ऑर्गन, उसके बाद vestige, sorry homologous organ, analogous organ, vestigial organ और मॉलिक्यूलर, ठीक है। चलो आ जाओ बढ़ते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग को पढ़ना है बच्चों पेलेंटोलॉजिकल एविडेंस के बारे में, ठीक है। पेलेंटोलॉजिकल एविडेंस, पेलेंटोलॉजी क्या है वो थोड़ा समझना है। देखो कुछ साइंटिस्ट होते हैं जिनको हम लोग पेलेंटोलॉजिस्ट कहते हैं, ठीक है। कुछ साइंटिस्ट होते हैं ऐसे जिनको हम लोग पेलेंटोलॉजिस्ट कहते हैं। अब उनका काम क्या है, उनका काम है, ठीक है, वो सॉइल के अंदर, ठीक है, सॉइल के अंदर क्या करना, थोड़ा थोड़ा खुदाई करना और उसके अंदर से, ठीक है, उसके अंदर से फॉसिल्स निकालना। उसके अंदर से क्या निकालना, फॉसिल्स निकालना। अब ये फॉसिल्स क्या है, ठीक है, अब ये फॉसिल्स क्या है, देखो फॉसिल्स क्या होते हैं, फॉसिल्स उन ऑर्गेनिज्म के रिमेन्स होते हैं, ठीक है, जो ऑर्गेनिजम्स पहले एग्जिस्ट किया करते थे पर वो अभी एग्जिस्ट नहीं करते, उनके जो रिमेन्स है ना उन्हें हम लोग फॉसिल्स कहते हैं, सही है। जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि यार इतने इतने टाइम पहले डायनासोर्स एग्जिस्ट रहा करते थे, अब हमें कैसे पता, हम तो नहीं गए थे डायनासोर्स को देखने के लिए, सही है। तो इसका मतलब क्या है कि हमें डायनासोर्स के फॉसिल्स मिले हैं बच्चों, ठीक है, डायनासोर्स के हमें फॉसिल्स मिले हैं, उस फॉसिल्स से हम लोग को यह पता चल पा रहा है कि हाँ इस इस टाइम पे दैट इज डायनासोर्स एग्जिस्ट करते थे, सही है। अब ये कैसे पता चला कि डायनासोर्स इतने पुराने हैं, एज कैसे पता चलती है, तो इसका एक अलग फंडा है, ठीक है, एक अलग चीज है जिसको हम लोग बोलते हैं carbon dating method, carbon dating method, ठीक है, समझ में आ रही बात। तो कार्बन डेटिंग मेथड से हम लोग को यह पता चलता है कि कोई भी चीज कितनी पुरानी है, सही है, और फॉसिल्स से हम लोग को यह पता चलता है कि हाँ ये उस उस ऑर्गेनिज्म का ये ये पार्ट है, सही है। अब हम लोग ने डायनासोर के बारे में कैसे पता चला, डायनासोर्स के बच्चों को हम लोग हम लोग को डायनासोर्स के बहुत सारे फॉसिल्स मिले हैं, ठीक है, डायनासोर्स के काफी सारे फॉसिल्स मिले हैं और उसे हम लोग कार्बन डेटिंग मेथड से निकाल दिए थे कि हाँ भैया इसकी एज इतनी है, इसका मतलब क्या है कि इतने इतने साल पहले डायनासोर्स एग्जिस्ट किया करते होंगे, ठीक है, समझ में आ रही बात। ऐसे ही हमें बहुत सारे ह्यूमंस के भी फॉसिल्स मिले, जैसा आगे तुम लोग पढ़ोगे ह्यूमन एवोल्यूशन में, जैसे बहुत सारे ह्यूमंस थे पहले, जैसे ऑस्ट्रेलोपिथेकस थे, फिर होमो हैबिलिस थे, होमो इरेक्टस थे, ठीक है, सब नाम है ह्यूमंस के जो पहले एग्जिस्ट किया करते थे, तो उनके भी हम लोग को थोड़े थोड़े फॉसिल्स मिले हैं, ठीक है, अलग अलग जगह पे, मोस्टली हम लोग को अफ्रीका में, ईस्ट अफ्रीका में उनके फॉसिल्स मिले हैं। तो उन फॉसिल्स के बेसिस पे हम लोग ये पता कर सकते हैं कि हाँ पहले पहले जो ऑर्गेनिजम्स है वो कहां कहां रहते होंगे, सही है, और उनका एवोल्यूशन कैसे कैसे हुआ होगा। जैसे अगर मैं बात करूं, हम लोग बोलते हैं ना कि यार हम लोग बंदरों से बने हैं, ठीक है, हम लोग बंदर से इवॉल्व हुए हैं, तो अगर एवोल्यूशन नहीं होती तो वो जो पहले एग्जिस्ट करने वाले ऑर्गेनिजम्स हैं क्या उनके फॉसिल्स हमें मिलते? आप ही सोचो, ठीक है, आप ही सोचो, अगर एवोल्यूशन ना होता, मान लो एवोल्यूशन हुआ ही नहीं है, तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स के हमें फॉसिल्स कहां कैसे मिलते जो पहले हम इस टाइम पे एग्जिस्ट ही नहीं करते? इसका मतलब वैसे ऑर्गेनिजम्स कभी तो एग्जिस्ट किया करते होंगे, ठीक है, डायनासोर्स कभी तो एग्जिस्ट किया करते होंगे, हमारे जो पूर्वज है वो कभी तो एग्जिस्ट किया करते होंगे, सही है। तो इसका मतलब क्या है कि ऐसे ऑर्गेनिजम्स उस टाइम पे थे और उन्हीं से इवॉल्व हो होकर, ठीक है, ऐसे ऑर्गेनिज्म से ही इवॉल्व हो होकर का, किनका फॉर्मेशन हुआ है, हमारा फॉर्मेशन हुआ है। समझ में आ रही बात? तो हमें इनके क्या मिले हैं बच्चों, फॉसल्स मिले हैं। फॉसल्स का मतलब समझ में आ गया, ऐसे रिमेन्स उन ऑर्गेनिजम्स के जो उस टाइम पे हमको एज अ रॉक में या फिर एज अ सॉइल के अंदर हमको मिले हैं, ठीक है। कभी कभी ऐसा होता है कि नॉर्मल पूरी हड्डी मिल जाती है, ठीक है। कभी कभी ऐसा होता है उस हड्डी का एक कॉपी प्रिंट उस रॉक के ऊपर लगा रहता है। जैसे अभी मैं तुम लोगों को पढ़ाऊंगा, एक, एक स्ट्रक्चर तुम लोगों को पढ़ाऊंगा, वहां पे ऐसा हुआ था कि उस स्ट्रक्चर का, ठीक है, वो जो बोन थी ना, उस बोन का जो ये है स्ट्रक्चर है वो किसी रॉक के ऊपर बन के मिला हुआ था हम लोग को, ठीक है। तो हम लोग ने वहां से उसका स्ट्रक्चर निकाल लिया, फिर हम लोग ने थ्री डी टेक्नोलॉजी यूज करके, बहुत सारे सॉफ्टवेयर यूज करके उसका हम लोग ने एक स्ट्रक्चर तैयार कर लिया कि हाँ ये ऑर्गेनिज्म इस तरीके का दिखता होगा। समझ में आ रही बात? तो ये किसके अंदर होता है, पेलेंटोलॉजिकल के अंदर। अगर मैं बात करूं कार्बन डेटिंग मेथड की, ठीक है, थोड़ा समझाता हूं आप लोग कार्बन डेटिंग मेथड क्या होता है। इसको मिटा दे कि मेथड की स्पेलिंग गलत थी, चलो अब सही है। तो मेथड, कार्बन डेटिंग मेथड क्या होता है, देखो कार्बन डेटिंग मेथड बच्चों, इसके अंदर हम कार्बन 14 को मेजर करते हैं, ठीक है। आप कार्बन 14 किस बला का नाम है, देखो कार्बन जो होता है, कार्बन पता है ना आप लोगों को, आप लोग केमिस्ट्री पढ़ते होंगे तो कार्बन आप लोग को पता ही होगा। कार्बन का नॉर्मल एटॉमिक नंबर कितना होता है आप लोग को पता होगा, ठीक है। एटॉमिक नंबर होता है 6 और एटॉमिक मास नंबर कितना होता है 12। ऐसे हम लोग लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं ना हम लोग। तो एटॉमिक नंबर कितना है 6, एटॉमिक मास नंबर कितना है 12। ये नॉर्मल कार्बन है। लेकिन एक रेडियो एक्टिव फॉर्म होता है कार्बन का, ठीक है। कार्बन का एक रेडियो एक्टिव फॉर्म एग्जिस्ट करता है इस दुनिया में, जिसे हम लोग बोलते हैं बच्चों कार्बन 14। मतलब इसका जो एटॉमिक मास नंबर होगा वो कितना होगा, 14 होगा। इसका एटॉमिक नंबर सेम होगा, ठीक है, इसका भी 6 है, इसका भी 6 है, लेकिन इसका जो एटॉमिक मास नंबर होगा ना बच्चों वो कितना होगा, 14 होगा। ऐसे कार्बन को हम लोग कहेंगे रेडियो एक्टिव कार्बन, ठीक है। इस कार्बन को हम लोग क्या कह सकते हैं, this carbon is known as radioactive carbon. समझ रहे हो? अब रेडियो एक्टिव मतलब क्या, रेडियो एक्टिव कार्बन मतलब क्या, देखो बच्चों रेडियो एक्टिव मतलब ऐसी स्पीशीज जो अपने बॉडी से रेडिएशन एमिट करती है, ठीक है। रेडियो एक्टिव मतलब क्या, ऐसे स्ट्रक्चर, ऐसी स्पीशीज जो अपने बॉडी से क्या कर रही है, रेडिएशन एमिट कर रही है। मान लो मैं अपने बॉडी से रेडिएशन एमिट कर रहा हूं, रेडिएशन मतलब क्या, एक सोर्स ऑफ लाइट है, ठीक है, लाइट एनर्जी है, लाइट एनर्जी समझते हो ना। तो लाइट एनर्जी अगर मैं अपने बॉडी से निकाल रहा हूं, मतलब मैं अपने बॉडी से रेडिएशन निकाल रहा हूं, सो मैं रेडियो एक्टिव हूं। जो भी ऑर्गेनिज्म, जो भी ऑर्गेनिज्म तो नहीं, जो भी एलिमेंट अपने अंदर से रेडिएशन एमिट करता है उस एलिमेंट को हम लोग क्या बोल सकते हैं, रेडियो एक्टिव, ठीक है। उस एलिमेंट को हम लोग क्या बोलते हैं, रेडियो एक्टिव। अब अगर मैं कार्बन 14 की बात करूं तो कार्बन 14 अपने बॉडी के अंदर से रेडिएशन एमिट करता है, that's why this carbon 14 is known as radioactive carbon, ठीक है। ये कार्बन 14 क्या है, रेडियो एक्टिव कार्बन है। सही बात है, समझ में आ रही बात। अब ये जो रेडियो एक्टिव कार्बन है बच्चों, अब आप लोगों को पता है कि हमारी पूरी की पूरी बॉडी कार्बन से बनी हुई है, सही है ना। हमारे सेल्स के अंदर क्या है, प्रोटीन है। प्रोटीन क्या है, कार्बन के मॉलिक्यूल है। प्रोटीन किससे बना हुआ है, बात करो, चलो आ जाओ बात करते हैं।
देखो हमारी पूरी की पूरी बॉडी कार्बन से बनी हुई है। कैसे? हमारी बॉडी सेल से बनी है, मानते हो कि नहीं? मानते हो ना। सेल्स के अंदर क्या है? सेल्स के अंदर है प्रोटीन, सेल्स के अंदर है कार्बोहाइड्रेट, सही है, सेल्स के अंदर है डीएनए या फिर आरएनए, सही है। सेल्स के अंदर और क्या क्या है? सेल्स के अंदर हम लोग बोल सकते हैं राइबोसोम, ऐसे बड़ी सारी चीजें हैं सेल्स के अंदर, ठीक है। इन्हीं सारी चीजों से आगे चल के हमारा सेल बना है। सेल्स की जो सेल वॉल होती है वो किससे बनी है? फॉस्फोलिपिड से बनी है, सही है। मतलब ये सारी चीजें सेल से सेल बना हुआ है। अगर मैं बात करूं बच्चों प्रोटीन की, तो प्रोटीन किससे बना है? अमाइनो एसिड से, ठीक है। अगर मैं किसी एक नॉर्मल से अमाइनो एसिड का स्ट्रक्चर बनाऊं, देखो अमाइनो एसिड का नॉर्मल स्ट्रक्चर क्या होता है? सी सी ओ ओ एच, मतलब ये एक एसिडिक ग्रुप, ये एक आपका अमाइनो ग्रुप, ठीक है, और यहां पे लगा हुआ होता है एच, और यहां पे लगा हुआ होता है कोई भी आर ग्रुप। आर मतलब क्या? कोई भी अल्काइल ग्रुप, जैसे C S three, C H, C two H six, ऐसा कोई भी अल्काइल ग्रुप आप यहाँ पे लगा दो, वो आपका क्या हो जाएगा? एक आपका अल्काइल ग्रुप है। सो ये पूरा स्ट्रक्चर है आपके अमाइनो एसिड का। अब आप अमाइनो एसिड के स्ट्रक्चर पे थोड़ा सा गौर करो, यहाँ पे भी कार्बन है, सही है, यहाँ पे भी कार्बन है, मतलब आपके अमाइनो एसिड में भी कार्बन है, आपके अमाइनो एसिड में भी कार्बन है। फिर अगर मैं बात करूं कार्बोहाइड्रेट की, कार्बोहाइड्रेट मतलब क्या? कार्बोहाइड्रेट मतलब ग्लूकोज, ठीक है, ग्लूकोज कह लो, लैक्टोज कह लो, सुक्रोज कह लो, एलोलैक्टोज कह लो, गैलेक्टोज कह लो, ये सारे के सारे किसके अंदर आएंगे? कार्बोहाइड्रेट के अंदर आएंगे। अगर मैं सिर्फ ग्लूकोज की बात करूं, जो हमारे बॉडी में सबसे ज्यादा अबंडेंट पाया जाता है, अगर मैं सिर्फ ग्लूकोज की बात करूं तो ग्लूकोज कितना पाया जाता है? ग्लूकोज का फॉर्मूला क्या है? C six H twelve O six, ठीक है, this is the formula of glucose. Glucose का फॉर्मूला क्या है? C six H twelve O six. इसमें भी छह क्या प्रेजेंट है बच्चों? कार्बन ही तो प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है? कार्बन ही तो प्रेजेंट है, मतलब इसमें भी कार्बन है, सही है। फिर अगर मैं बात करूं डीएनए की, डीएनए आरएनए, ठीक है, डीएनए किससे बना हुआ है? न्यूक्लियोटाइड से बना हुआ है। न्यूक्लियोटाइड किससे बना हुआ है? दो चीजों से, तीन चीजों से, ठीक है। एक आपका फॉस्फोरिक एसिड, उसको अलग रख दो, ठीक है, एक आपका नाइट्रोजनस बेस और एक आपका राइबोस शुगर। राइबोस भी तो एक टाइप का शुगर है, उसका स्ट्रक्चर देखोगे ना तो वो भी कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है उसका भी ऐसा। और ये जो जितने भी पॉइंट है ना, ये सब सब कार्बन है, सब कार्बन है, समझ रहे हो। तो कहने का उद्देश्य क्या है, कहने का मोटिव क्या है कि हमारी पूरी की पूरी बॉडी मैक्सिमम से मैक्सिमम कार्बन से बनी हुई है, ठीक है। हमारी पूरी बॉडी किससे बनी है? कार्बन से बनी है। चाहे कोई भी ऑर्गेनिज्म ले लो, कोई भी ऑर्गेनिज्म ले लो, वो सब किससे बने हुए हैं? कार्बन से बने हुए हैं। अब बात यहां यह चल रही थी कि हमारे बॉडी में कार्बन 12 भी है और कार्बन 14 भी है, ठीक है। हमारे बॉडी में ज्यादातर ज्यादातर कार्बन 12 है, बट कुछ अमाउंट में कार्बन 14 भी हमारे बॉडी में एग्जिस्ट करता है। अब अगर मान लो, ठीक है, मेरी डेथ हो जाती है, ऐसा मानना तो मत, बट चलो मान लो कि कोई एक पर्सन है उसकी डेथ हो जाती है। अब जैसे ही उस पर्सन की डेथ हुई, उसका कार्बन 14 में से रेडिएशन निकलना स्टार्ट हो जाएगा। क्या कार्बन 14 में से रेडिएशन निकलना स्टार्ट हो जाएगा, सही है। अब साइंटिस्ट के पास एक डाटा होगा, मैं तो साइंटिस्ट नहीं हूं यार, लेकिन जो साइंटिस्ट होगा उसके पास एक डाटा होगा कि यार इतने इतने पीरियड ऑफ टाइम में इतना इतना रेडिएशन निकल जाता है। जैसे हम लोग एक, एक एग्जांपल लेते हैं, मान लो आ, दो यूनिट, अब हम लोग को रेडिएशन की यूनिट तो मालूम नहीं, तो हम लोग मान लेते कोई भी दो यूनिट रेडिएशन निकलने में मान लो दस साल लगते हैं, ठीक है, दो यूनिट रेडिएशन निकलने में मान लो दस साल लगते हैं। मेरे पास एक ये डाटा है। अब मुझे कोई एक बोन मिला, ठीक है, मैं एक पैलेंटोलॉजिस्ट हूं और मैंने खुदाई की और मुझे एक बोन मिला, ठीक है, कोई भी एक बोन हो सकता है। अब मुझे नहीं पता ये किसका बोन है, वो छोड़ दो, मुझे जानना है कि ये कितने साल पुराना है। तो मैं क्या करूंगा, कार्बन डेटिंग मेथड से ये पता लगाऊंगा कि कितना इसके अंदर से कार्बन 14 लॉस्ट हुआ है, मतलब इसके अंदर से कितना कार्बन का जो कार्बन का रेडिएशन है वो एमिट हुआ है। मान लो मुझे पता चल गया कि यार इसके अंदर से ना, इसके अंदर से मान लो 10 यूनिट लॉस्ट हो गया है, ठीक है, इसके अंदर से कितना हो गया है, 10 यूनिट क्या हो चुका है, कार्बन 14 लॉस्ट हो गया है। अब मुझे पता है कि दो यूनिट लॉस्ट होने में कितने साल लगते हैं, 10 साल लगते हैं, तो उससे मैं कैलकुलेट कर लूंगा। अगर 10 यूनिट कॉज हुआ है, ठीक है, मतलब 10 यूनिट अगर निकला है तो कितने साल लगेंगे, 50 साल लगेंगे, सही है ना। एक बार देख लो कैलकुलेट करके, ठीक है। इसको अगर आप फाइव से मल्टीप्लाई करोगे तो ये क्या होगा, 10, सिमिलरली इसको भी फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, मतलब 50 साल, सही है। कितना साल लगेंगे, 50 साल लगेंगे, सही है। मतलब ये 50 साल लगेंगे 10 यूनिट क्या होने के लिए, रेडिएट होने के लिए। इसका मतलब क्या है कि ये जो हड्डी है बच्चों, ये 50 इयर्स पुरानी है। कितनी कितनी इयर्स पुरानी है, 50 इयर्स। ये सिर्फ मैंने तुम लोग को एक एग्जांपल देके समझाया है, असली में नहीं होता ये दो यूनिट 10 साल, ये मैंने सिर्फ सिर्फ तुम लोग को एक एग्जांपल देके समझाया है। क्लियर है, समझ में आ रहा है? So this is the method of carbon dating. इस मेथड से साइंटिस्टों को पता, साइंटिस्ट पता लगाते हैं कि एक्चुअल में कोई भी चीज, ठीक है, कोई भी जो हड्डी है या फिर कोई भी जो चीज हम लोग को मिली है वो एक्चुअल में कितने दिन पुरानी है, ठीक है, एक्चुअल में वो कितने दिन पुरानी है वो हम लोग को ऐसे पता चलता है because of this carbon dating method, सही है। और यहां से हम लोग को एक बहुत अच्छी ब्रांच खुल गई, एक नई ब्रांच खुल गई जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, पेलियंटोलॉजी, ठीक है। पेलियंटोलॉजी मतलब स्टडी ऑफ फॉसल्स, फॉसल्स की स्टडी को ही हम लोग क्या बोल देंगे, पेलियंटोलॉजी। क्लियर है, समझ में आ गया? सो आई होप आप लोग को ये चीज समझ में आ गई होगी, ठीक है, ये चीज आप लोग को अच्छे से समझ में आ गई होगी। आ जाओ अपने नेक्स्ट एविडेंस पे चलते हैं। नेक्स्ट एविडेंस इज बच्चों कनेक्टिंग लिंक। कनेक्टिंग लिंक के आगे आपकी बुक में मिसिंग लिंक लिखा हुआ है।
मिसिंग लिंक लिखा हुआ है। लेकिन इन दोनों वर्ड में थोड़ा सा डिफरेंस है, मैं आप लोगों को बताता हूं। देखो हम लोग ने एवोल्यूशन में पढ़ा है, अगर आप लोग ने इलेवेंथ स्टैंडर्ड में किंगडम एनिमेलिया पढ़ा होगा तो हम लोग ने पढ़ा है कि एक चीज सबसे पहले अगर हम लोग कॉर्डेटा की बात करें तो सबसे पहले किसका फॉर्मेशन हुआ था, पाइसेस का। एव्स क्यों लिख दिया मैंने, सबसे पहले पाइसेस का फॉर्मेशन होता, पाइसेस मतलब क्या, फिशेस का फॉर्मेशन हुआ, ठीक है। तो फिश से आगे चल के कौन इवॉल्व हुए, एम्फीबियंस, मतलब फिश, कुछ फिश आगे चल के लैंड पे आ गए होंगे, ठीक है, कुछ फिश आगे चल के लैंड पे आ गए होंगे और वो क्या बन गए, एम्फीबियंस बन गए। मतलब एम्फीबियंस ऐसे ऑर्गेनिज्म जो पानी में भी रह सकते हैं और जमीन पे भी रह सकते हैं। फिर इनसे आगे चल के क्या बने, रेप्टिलिया या फिर रेप्टाइल्स कह लो, ठीक है, रेप्टाइल्स बन गए। Reptiles were the true terrestrial organism, ठीक है, रेप्टिलियंस जो थे वो ट्रू टेरेस्ट्रियल थे, मतलब अच्छे से हमेशा जमीन पे रह सकते थे, इनको पानी में जाके फर्टिलाइजेशन वर्टिलाइजेशन करने की कोई जरूरत नहीं थी, ये अपना फर्टिलाइजेशन जमीन पे भी कर सकते थे, बट इनको पीने के लिए तो पानी लगेगा ही, सही है। तो सबसे पहले कौन बने, पाइसेस, फिर पाइसेस से किनका एवोल्यूशन हुआ, एम्फीबियंस का एवोल्यूशन हुआ, फिर एम्फीबियन से किसका एवोल्यूशन हुआ, रेप्टिलिया का एवोल्यूशन हुआ, और रेप्टिलिया से बच्चों आगे चल के दो स्पीशीज बन गए, ठीक है, रेप्टिलिया से दो स्पीशीज बन गई, एक हो गई एव्स, ठीक है, जो कि पंछी हैं, बर्ड्स है, सही है, और एक हो गए अपने मैमल्स जिसमें हम आते हैं, सही है। तो ये वाला चार्ट आप लोग ने इलेवेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा होगा, सही है, जहां पे पाइसेस आगे चल के एम्फीबियंस बनते हैं, मतलब एवोल्यूशन हुआ पाइसेस का एम्फीबियंस में, फिर एम्फीबियंस से आगे चल के एवोल्यूशन हुआ रेप्टाइल्स में, फिर रेप्टाइल्स से आगे चल के दो स्पीशीज बनी, एक आपके मैमल्स और एक आपके पाइसेस, सॉरी एव्स, सही है। ये आप लोगों को एवोल्यूशन का चार्ट समझ में आ रहा है, मतलब इस ऑर्डर में, इस ऑर्डर में एवोल्यूशन हुआ है, सही है। अब कनेक्टिंग लिंक या फिर मिसिंग लिंक क्या है, देखो कनेक्टिंग लिंक पहले समझो। कनेक्टिंग लिंक का मतलब क्या होता है, कोई भी स्पीशीज, जैसे फॉर एग्जांपल एक फिश है, तो ऐसा तो नहीं हुआ होगा ना कि एक फिश एक रात को सोई है और वो सुबह उठी और देखी यार मैं तो एम्फीबियन बन गई, ऐसा हो सकता है क्या? नहीं हो सकता, because evolution is very slow process, is very gradual process, समझ रहे हो। तो मतलब जब इनका इसमें ये हो रहा होगा, ठीक है, एवोल्यूशन हो रहा होगा, तो कोई तो एक ऐसी स्पीशीज होगी ना जिसके पास कुछ कैरेक्टर इसके भी होंगे और कुछ कैरेक्टर इसके भी होंगे, समझ रहे हो मैंने क्या बोला? मैंने क्या बोला उस पर थोड़ा सा ध्यान दो। मैंने बोला कि कोई भी स्पीशीज एकदम झटके से नहीं बन जाती, ठीक है, एक नई स्पीशीज एकदम फटाक से नहीं बन गई कि यार एक आ, कोई पाइसेस सोई थी रात को और वो जब सुबह उठी तो वो एम्फीबियन बन गई, ऐसा नहीं हो सकता था, ठीक है। तो जो एवोल्यूशन है वो बहुत ही स्लो प्रोसेस है, बहुत धीरे धीरे रेट पे चलती है प्रोसेस, सही है। तो इसका मतलब इस ऐसी कोई तो स्पीशीज एग्जिस्ट किया करती होगी ना, ठीक है, या फिर ऐसी कोई तो स्पीशीज जरूर होगी जिसपे जिसके पास कुछ कैरेक्टर पाइसेस के होंगे और कुछ कैरेक्टर्स एम्फीबियंस के होंगे, सही है। ऐसे स्पीशीज को जो दो अलग अलग ग्रुप के कैरेक्टर को लिंक कर रही है, ठीक है, दो अलग अलग कैरेक्टर को क्या कर रही है, लिंक कर रही है, जिसे उस इस स्पीशीज को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों, कनेक्टिंग लिंक, ठीक है। ऐसे स्पीशीज को हम लोग क्या बोलते हैं, कनेक्टिंग लिंक। समझ में आया?
समझ में आया मैंने क्या बोला? ठीक है, वापस सुनो, देखो कनेक्टिंग लिंक मतलब क्या? कनेक्टिंग लिंक मतलब ऐसी स्पीशीज जिसके पास कुछ प्रीवियस जनरेशन वाले स्पीशीज के भी फीचर है और कुछ आगे मॉडर्न स्पीशीज के भी फीचर है, जो आने वाली स्पीशीज है उसके भी फीचर है, सही है। ऐसी स्पीशीज जो इस स्पीशीज से मतलब प्रीवियस स्पीशीज से आगे जाने वाली स्पीशीज में क्या हो रही है, ट्रांसफर हो रही है, ट्रांसफॉर्म हो रही है, समझ रहे हो? तो मतलब कुछ इसके पास यहां वाले भी फीचर है, कुछ इसके पास यहां वाले भी फीचर है, समझ रहे हो? अगर मैं मैं ऐसी स्पीशीज हूं, मान लो मैं ऐसी स्पीशीज हूं, मेरे पास कुछ पाइसेस के भी फीचर होंगे, मेरे पास कुछ रेप्टिलियन के भी फीचर होंगे, तो ऐसे स्पीशीज को जैसे मैं मेरी मुझे क्या बोलोगे आप, मुझे कहोगे कनेक्टिंग लिंक, मतलब मैं इन दोनों स्पीशीज को कनेक्ट कर रहा हूं, सही है। और ऐसी स्पीशीज अगर जिंदा है, मतलब अभी भी एग्जिस्ट करती है, तो वो कनेक्टिंग लिंक होगी, ठीक है, वो क्या होगी, कनेक्टिंग लिंक। लेकिन अगर ऐसी स्पीशीज जो दो अलग अलग स्पीशीज को कनेक्ट करती थी बट वो अब एग्जिस्ट ही नहीं करती, अब वो मिलती ही नहीं है, ठीक है, अब वो एग्जिस्ट ही नहीं करती नेचर में, तो ऐसे स्पीशीज को हम लोग क्या कहेंगे, मिसिंग लिंक। समझ में आया दोनों में डिफरेंस? दोनों में डिफरेंस समझ में आया? What is mean by connecting link and what is mean by missing link. देखो कनेक्टिंग लिंक मतलब क्या? कनेक्टिंग लिंक मतलब ऐसी स्पीशीज जो जिंदा है, अभी भी हम लोग को मिलती है, जैसे प्लैटिपस, डक बिल प्लैटिपस नाम का एक ऑर्गेनिज्म है जो कि किसके किसके बीच का, रेप्टिलिया और मैमल्स के बीच का कैरेक्टर शो करता है। मतलब इसके पास कुछ फीचर रेप्टिलिया के भी है, कुछ फीचर फीचर मैमल्स के भी है, ठीक है। डक बिल प्लैटिपस नाम है उसका, उस बंदे का, सही है। वो तो अभी भी एग्जिस्ट करता है, तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, it is a connecting link. But कुछ ऐसी स्पीशीज पहले भी रही होंगी, ठीक है, कुछ ऐसी स्पीशीज बच्चों पहले भी रही होंगी जो दो अलग अलग स्पीशीज के कैरेक्टर को एक्वायर करती हैं, इसके जिसके पास कुछ कैरेक्टर इसका भी होगा, जिसके पास कुछ कैरेक्टर इसका भी होगा, और वो स्पीशीज, जैसे मैं फॉर एग्जांपल मैं अगर मेरे पास कुछ कैरेक्टर्स मान लो रेप्टिलिया के हैं और कुछ कैरेक्टर्स एव्स के हैं, बट मैं अब एग्जिस्ट हो एग्जिस्ट ही नहीं करती, मैं एक्सटिंक्ट हो चुकी हूँ, ठीक है, अगर मैं एग्जिस्ट नहीं करता, ठीक है, अगर मैं एक्सटिंक्ट हो चुकी हूं, तो इस टाइम पे ऐसे स्पीशीज को हम लोग क्या बोलेंगे बच्चों, मिसिंग लिंक। समझ में आई? समझ में आई डिफरेंस? तो मिसिंग लिंक मतलब क्या, जो ऐसी स्पीशीज जो एक्सटिंक्ट हो चुकी है। कनेक्टिंग लिंक मतलब क्या, ऐसी स्पीशीज जो अभी भी एग्जिस्ट करती है, सही है। और लिंक लिंक समझ में आ गया, दो अलग अलग ग्रुप को लिंक करने वाली स्पीशीज को कनेक्टिंग लिंक या फिर मिसिंग लिंक कहते हैं। समझ में आई बात? समझ में आई बात? ठीक है। तो अगर आप कनेक्टिंग लिंक का एग्जांपल मांगो तो मैंने अभी जो आप लोगों को बताया, अभी जो आपको मैंने एग्जांपल बताया, प्लैटिपस, डक बिल प्लैटिपस इसका नाम है, ठीक है, पूरा नाम है प्लैटिपस भी आप कह सकते हो। प्लैटिपस के पास रेप्टिलियंस के भी फीचर होते हैं और मैमल्स के भी फीचर होते हैं। क्या कौन कौन से फीचर है देखो, प्लैटिपस के पास रेप्टिलियंस के कौन से फीचर हैं, देखो रेप्टिलियन जितने भी है ना, रेप्टिलियन मतलब क्या, जैसे स्नेक हो गया, ठीक है, स्नेक इज अ रेप्टिलियन, तो reptilians, crocodile is a reptilian. तो रेप्टिलियन के पास जितने भी फीचर हैं उसके पास एक बहुत ही स्पेशल फीचर होता है बच्चों, दैट इज ओविपैरस नेचर, मतलब ये अंडे देते हैं। जितने भी रेप्टिलियंस होते हैं ना वो क्या करते हैं, अंडे देते हैं, बट मैमल्स अंडे नहीं देते। जितने भी मैमल्स आप जानते हो आपके आसपास, जैसे डॉग हो गया, कैट हो गई, बफेलो हो गई, ठीक है, हम हो गए, क्या हम ओविपैरस हैं? क्या हम अंडे देते हैं? बिल्कुल भी नहीं ना। हम एक न्यू यंग वन बेबी को क्या करते हैं, दैट इज प्रोड्यूस करते हैं। लेकिन हमारे पास एक बहुत ही डिस्टिंक्ट फीचर है, that is mammary gland. Mammary gland मतलब क्या, मिल्क प्रोड्यूसिंग ग्लैंड, ऐसा ग्लैंड जो मिल्क प्रोड्यूस करता है, जिसके वजह से हम अपने बच्चों को नरिशमेंट देते हैं, ठीक है, अपने बच्चों को जो भी बेबी आता है नया नया, उससे नरिशमेंट मिल पाती है। समझ में आई बात? तो मैमरी ग्लैंड किसका फीचर है, मैमल्स का। अंडे देना, ओविपैरस होना किसका फीचर है, रेप्टिलिया का। बट ये जो प्लेटिपस भाई साहब है ना, ये अंडे भी देता है और इसके पास मैमरी ग्लैंड भी प्रेजेंट है। समझ में आ रही बात? ठीक है, तो ये अंडे भी देता है और इसके पास मैमरी ग्लैंड भी प्रेजेंट है। तो this is the example of connecting link, ठीक है, this is the example of connecting link. अब आपके बुक में एक एग्जांपल दिया हुआ है मिसिंग लिंक का, ठीक है, मिसिंग लिंक का बहुत ही अच्छा एग्जांपल दिया हुआ है, दैट इज आर्कियोप्टेरिक्स का, ठीक है, आर्कियोप्टेरिक्स का एग्जांपल दिया हुआ है। देखो this is the guy, this is the Archaeopteryx, ठीक है, ये आपका आर्कियोप्टेरिक्स है। एक्चुअल में it is a missing link, missing link, ठीक है, मिसिंग लिंक मतलब क्या, मतलब ये जो बंदा है, ये जो भाई साहब हैं, ये अब एग्जिस्ट नहीं करते, ठीक है, इस टाइम पे एग्जिस्ट नहीं करते। समझ में आ रही बात? और अच्छी बात है यार, एग्जिस्ट नहीं करने वाला देखो कितना खतरनाक दिखता है, बच्चों को डरा देता है ये, सही है, कोई बात नहीं। ये किसके किसके बीच का मिसिंग लिंक है? ये है रेप्टिलिया और एव्स के बीच का। एव्स मतलब क्या, जो पंछी हैं, ठीक है, जो बर्ड्स हैं, वो एव्स के अंदर आते हैं। रेप्टिलिया मतलब वही जो क्रॉल करते हैं, या फिर हम लोग बोल सकते हैं जो क्रोकोडाइल है, वो किसके अंदर आ गए, रेप्टिलिया के अंदर आ गए। तो रेप्टिलिया और एव्स का ये कनेक्टिंग लिंक है, पर इसको कनेक्टिंग लिंक हम कहेंगे नहीं क्योंकि ये भैया एग्जिस्ट नहीं करते आज के टाइम पे, ठीक है। इसका हम लोग को फॉसिल मिला था, तो इस फॉसिल से हम लोग ने ये एक थ्री डी डायग्राम बनाया है जिससे हम लोग समझ पा रहे हैं कि इसके पास कौन कौन सी चीजें प्रेजेंट हुआ करती थी। अब जरा ध्यान से देखो, इसके डायग्राम में अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखोगे तो इसके पास बीक है, बीक समझते हो, चोंच है, ठीक है, बीक है ना, चोच है, वो किसका फीचर है, बर्ड्स का फीचर है। मतलब जितने भी बर्ड्स होते हैं उनके पास क्या होती है, चोच होती है। बट इसके बीक में ध्यान से देखोगे ना तो इसके बीक में बच्चों आपको टीथ देखने के लिए मिलेगी, आपके बी, इसके बीक में आपको टीथ देखने के लिए मिलेगी, दांत देखने मिलेंगे, समझ रहे हो, जो कि किसके फीचर है, रेप्टिलियंस के फीचर है बच्चों। जो बर्ड्स होती है ना उनके पास दांत प्रेजेंट नहीं होते, उनके बीक में कभी भी दांत प्रेजेंट नहीं होते, समझ रहे हो, ठीक है। लेकिन इसके पास टीथ भी प्रेजेंट है और बीक भी प्रेजेंट है, समझ रहे हो। अब इसके पास देखोगे तो इसके पास विंग्स प्रेजेंट है, देख रहा है विंग्स, विंग्स मतलब क्या, ये एव्स का फीचर है, सही है। एव्स जितने भी होते हैं वो विंग्स के साथ होते हैं, मतलब वो उड़ पाते हैं, फेदरी विंग होता है। लेकिन साथ ही साथ इसके विंग्स के आगे आगे यहाँ पे क्लॉज भी है, क्लॉज भी है, और इसके क्लॉज में बच्चों डिजिट्स भी हैं, मतलब इसके पास फिंगर्स भी हैं। देख रहे हो कितना खूंखार है। आप अपने यहाँ पे अगर क्लियर नहीं दिख रहा होगा तो अपने बुक में एक बार देखना, आपको वहां पे अच्छे से डायग्राम दिया होगा, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा ब्लरी हो जाता है, समझ में आ रही बात, ठीक है। तो मतलब इसके पास विंग्स तो है, विंग्स इसका फीचर है, विंग्स किसका फीचर है, एव्स का फीचर है, बट इसके साथ साथ विंग्स के साथ साथ बच्चों इसके पास उंगलियां भी हैं, जो कि किसका फीचर है, अगेन रेप्टिलिया का फीचर है, सही है। इसके बॉडी पे स्केल्स हम लोग को देखने मिल रही है, स्केल्स देखा है आप लोग ने, ठीक है। ऐसे अगर आप स्नेक देखे रहोगे तो स्नेक के बॉडी में ऐसे स्ट्रक्चर होता है गोला गोला, अगर आप ऐसा स्नेक देखोगे ना स्नेक, तो उसके बॉडी पे ऐसे छोटे ऐसे स्ट्रक्चर्स होते हैं, ऐसे ऐसे, ठीक है, ऐसे ये जो जो स्ट्रक्चर है ना, दीज आर द स्केल्स. तो ये इसके बॉडी पे स्केल्स भी प्रेजेंट है, यहाँ यहाँ पे स्केल्स भी प्रेजेंट है, जो कि अगेन किसका फीचर है, रेप्टिलिया का फीचर है, ठीक है। इसके पास फेदर प्रेजेंट है, फेदर किसका फीचर है, एव्स का फीचर है। देखो मैं यहाँ पे कुछ फीचर्स लिख कर लाया हूं, मैंने यहाँ पे एक चार्ट बनाया है, आपके बुक से ही बनाया, आपके बुक में भी ये सारी चीजें दी हुई है, तो वहां से मैंने कुछ चार्ट बनाया है और मैंने बताया कि आर्कियोप्टेरिक्स के पास कौन कौन से फीचर हैं। तो ध्यान से देखो, अगर मैं बात करूं रेप्टिलियंस के फीचर की, तो सबसे पहला प्रेजेंस ऑफ लॉन्ग टेल। देखो इसके पास टेल प्रेजेंट है, देख रहा है, इसके पास यहाँ पे दिख नहीं रहा एक्चुअल में, पीछे इसके पास टेल प्रेजेंट होती है, यहाँ पे तो फेदर्स दिख रहे हैं, ठीक है। इसके पास बच्चों, इसके पास टेल प्रेजेंट है, इसके पास क्लॉज प्रेजेंट है, क्लॉज मतलब समझते हो ये, दिस इज द क्लॉज, ठीक है। और साथ ही साथ इसके पास स्केल्स प्रेजेंट है, अभी मैंने आप लोगों को दिखाया। उसके बाद अगर बात करें, it has a single handed rib, इसका जो रिब है वो सिंगल हेडेड है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें जॉज विथ होमोडोंटेड टीथ, ठीक है, होमोडोंट टीथ, होमोडोंट टीथ मतलब क्या, मान लो कहां बना है, मान लो ये किसी का माउथ है, ठीक है, ये किसी का, किसी भी ऑर्गेनिज्म का अगर माउथ है तो यहाँ पे ऐसे ऐसे टीथ रहेंगे, ऐसे ऐसे ऐसे, समझ रहे हो, ऐसे टीथ को हम लोग होमोडोंटेड टीथ, मतलब जो सिंगल सिंगल टीथ निकले जैसे हमारे अंदर देखो सिंगल सिंगल टीथ निकले, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, होमोडोंट टीथ। तो इसके पास जॉज भी है, ठीक है, जबड़े भी है, साथ ही साथ टीथ भी प्रेजेंट है, ठीक है। स्टर्नम विथ विदाउट कील, ठीक है, स्टर्नम मतलब क्या होता है, देखो अगर आप लोग ने कभी फील किया होगा, अपने चेस्ट को फील करो तो आपके चेस्ट के साइड साइड में रिब्स हैं, ठीक है, यहाँ पे ऐसे चौड़ी चौड़ी मसल्स होती हैं, देखो यहाँ पे बनाता हूं मैं, यहाँ पे ऐसी ऐसी रिब्स आई हुई हैं आपके, ठीक है, आपके इस वाले रीजन में, ठीक है, आपके थोरेसिक वाले रीजन में यहाँ पे क्या हुई है, रिब्स आई हुई है, और रिब्स के सेंटर में यहाँ पे एक ऐसी बड़ी सी मसल है, देखोगे कभी तो ऐसी एक बड़ी सी मसल है जहां पे आपके सारे रिब्स आके अटैच हो जाते हैं, ये सारे रिब्स आके इसके ऊपर अटैच हो जाते हैं, और इसके पीछे हमारा लंग्स प्रेजेंट है, सही है। तो ये थोरेसिक एरिया में प्रेजेंट है। ये जो बिसेंटर वाला बोन है इसे it is known as sternum, इसे हम लोग स्टर्नम बोलते हैं, ठीक है। तो इसके पास भी स्टर्नम है, इसके पास भी क्या है, स्टर्नम है, जो कि किसका फीचर है, अगेन रेप्टिलिया का फीचर है, बट विदाउट कील। कील मतलब क्या, कील एक मसल होती है स्टर्नम के आगे, वो इसके पास प्रेजेंट नहीं है, ठीक है। इसके पास बोन्स है, बोन्स आर सॉलिड, सही है, और क्लॉज आर डिजिट, ठीक है। क्लॉज मतलब क्या, इसके हाथ के पास क्या है, उंगलियां हैं। वहीं अगर एवियन फीचर मतलब एव्स के फीचर की बात करें तो देखो कौन कौन से, फेदरी एक्सोस्केलेटन, इसके पास एक्सोस्केलेटन है। एक्सोस्केलेटन मतलब क्या, बाहर बाहर वाला स्ट्रक्चर, वो कैसा है इसका, फेदरी है, फेदर्स लगे हुए, जो किसका फीचर है, अगेन बर्ड्स का फीचर है, एव्स का फीचर है, सही है। Fore limbs are modified into limbs, ठीक है। इसका जो फोर लिम्स है वो किसमें मॉडिफाई हो चुका है, लिम्स में मॉडिफाई हो चुका है। जॉ भी बिथ बीक, सॉरी इसका जो जॉ है उसमें क्या लगा हुआ है, बीक लगा हुआ है, चोंच लगी हुई है, ठीक है। Skull bone are completely fused, इसका जो स्कल बोन है वो पूरा का पूरा क्या है, फ्यूज्ड है, जैसा कि किसके अंदर होता है, एव्स के अंदर होता है। लार्ज राउंडेड क्रेनियम, ठीक है, बड़ा सा एक राउंड सा क्रेनियम है। क्रेनियम मतलब क्या, आपके ब्रेन को जो प्रोटेक्ट करने वाला बोन होता है उसे क्रेनियम कहते हैं, तो इसके पास भी क्रेनियम है। Limbs bone are bird like, इसका जो लिम्स बोन है मतलब हाथ पैरों में जो बोन लगा होगा वो किसकी तरह है, ज्यादातर बर्ड्स की तरह है, ठीक है, रेप्टिलिया की तरह नहीं दिखता। समझ में आई बात, इतना समझ में आई बात, ठीक है। तो एक हो गया आपका रेप्टिलियन का फीचर, एक हो गया आपका एव्स का फीचर, समझ में आई बात, ठीक है। तो ये किसके अंदर हम लोग को देखने मिलता है, इस आर्कियोप्टेरिक्स के अंदर देखने मिलता है। और आर्कियोप्टेरिक्स एक्चुअल में क्या है, मिसिंग लिंक, मतलब ये आज के टाइम पे एग्जिस्ट नहीं करता, ठीक है। आज के टाइम पे आपका आर्कियोप्टेरिक्स एग्जिस्ट नहीं करता। समझ में आई बात, समझ में आई इतनी चीजें, ठीक है। तो आ जाओ अगले टॉपिक पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट टॉपिक इज मॉर्फोलॉजी, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक इज मॉर्फोलॉजी। अब मॉर्फोलॉजी मतलब क्या, देखो मॉर्फोलॉजी मतलब सिंपल सा है, अगर आप किसी भी ऑर्गेनिज्म के एक्सटर्नल स्ट्रक्चर पे बात करोगे तो वो मॉर्फोलॉजी है। समझा मैंने क्या बोला? अगर मैं मान लो किसी भी ऑर्गेनिज्म को बाहर से देखूं, मान लो मेरे इधर घर में एक डॉग आ गया, ठीक है, अब इस डॉग को मैं देख रहा हूं और बोल रहा हूं यार इसके पास ना दो कान है, इसके पास ना एक मुंह है, इसके पास एक पूंछ है, इसके पास चार पैर है, तो ये क्या कर रहा हूं मैं, इसके एक्सटर्नल स्ट्रक्चर को देख रहा हूं, इसको बाहर बाहर से देख रहा हूं, बाहर बाहर से मैं बता रहा हूं ना चीजों को, तो मैं इसके मॉर्फोलॉजी की बात कर रहा हूं, ठीक है। मैं इसको कहां से बात कर रहा हूं, इसकी मॉर्फोलॉजी। मॉर्फोलॉजी मतलब क्या, external structure, external structure are known as morphology, सही है। वही अगर मैं इसके अंदर स्ट्रक्चर की बात करता, जैसे इसके पास यार स्टमक प्रेजेंट है, इसके पास यार स्मॉल इंटेस्टाइन है, इसके पास हार्ट प्रेजेंट है, इसका हार्ट थ्री चैम्बर्ड है, अगर मैं इसके एक्सटर्नल स्ट्रक्चर की बात करता, अंदर वाले स्ट्रक्चर की बात करता, तो वो एनाटॉमी हो जाती, ठीक है। एनाटॉमी मतलब क्या, इंटरनल स्ट्रक्चर, मॉर्फोलॉजी मतलब क्या, एक्सटर्नल स्ट्रक्चर, सही है। तो अभी हम लोग बात करेंगे बच्चों एक्सटर्नल स्ट्रक्चर में, और वहां पे कुछ एविडेंसेस, कुछ सबूत ढूंढ-, ढूंढने की कोशिश करेंगे हमारे एवोल्यूशन की। तो सबसे पहला जो चीज हम लोग को पढ़ना है वो है होमोलोगस ऑर्गन। होमोलोगस।
ऑर्गन, ठीक है। सबसे पहले हम लोगों को जो चीज पढ़नी है वो है होमोलोगस ऑर्गन। अब होमोलोगस ऑर्गन मतलब क्या, देखो ध्यान से सुनो, सिंपल से आप कह सकते हो होमोलोगस ऑर्गन मतलब ऐसे ऑर्गन्स, ऐसे ऑर्गन्स जिनका स्ट्रक्चर सेम होगा, जिनका स्ट्रक्चर सेम होगा बट उनका फंक्शन डिफरेंट होगा। उनका फंक्शन क्या होगा, डिफरेंट। जैसे मैं आप लोगों को एग्जांपल देता हूं, आपके बुक में कुछ फोटोज दी हुई है। कौन कौन सी फोटोज दी हुई है? सबसे पहले एक इंसानों के हाथ की फोटो दी हुई है, ठीक है, ह्यूमन हैंड की फोटो दी हुई है। उस ह्यूमन हैंड में, ठीक है, आप लोग को स्ट्रक्चर देखने के लिए मिल रहे होंगे, बोन्स देखने के लिए मिल रहे होंगे, सही है। तो यहाँ उनके अंदर भी बोन्स है और जॉइंट्स प्रेजेंट है, ठीक है, उसमें नाम दिया होगा ना, ह्यूमरस, अल्ना, कार्पल, मेटाकार्पल, ऐसे बोन्स के नाम दिए हुए, सही है। तो आपको अगर मैं बात करूं ह्यूमन के हैंड का दिया हुआ है, ह्यूमन हैंड दिया हुआ है, सही है। फिर कैट का फोरलिम दिया हुआ है, फोरलिम मतलब कैट के पैर का दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद मैं बात करूं अगर वेल के फिन की बात करूं, वेल्स पता है, वेल का जो फिन होता है, फिन मतलब जिससे वो तैरती हैं, ठीक है, उनके फिन्स की बात करूं, या फिर अगर मैं बैट के विंग्स की बात करूं, ठीक है, बैट के विंग, बैट पता है ना हमारे मैमेलिया में आता है, ठीक है। तो अगर मैं इन चार स्ट्रक्चर की बात करूं तो इन चारों में आप स्ट्रक्चर देखोगे ना तो स्ट्रक्चर वाइज सेम है, स्ट्रक्चर वाइज सेम है। मतलब क्या है कि ह्यूमन के अंदर, ह्यूमन का जो हैंड है उसमें भी बोन्स है, फिर जॉइंट्स है, फिर बोन्स है, फिर जॉइंट्स है, फिर बोन्स है, फिर जॉइंट्स है, फिर ऐसा ऐसा अलग अलग हाथ निकले हुए, ठीक है, अलग अलग उंगलियां निकली हुई है, सही है, ये ह्यूमंस का है। फिर अगर आप कैट का देखोगे तो कैट में भी बोन्स है, फिर जॉइंट्स है, फिर बोन्स है, फिर जॉइंट्स है, फिर बोन्स है, फिर जॉइंट्स है, समझ रहे हो, फिर ऐसे ऐसे स्ट्रक्चर बना हुआ है, समझ रहे हो। अगर वेल की बात करूं तो वेल के फिन में भी आप लोग को बोन्स देखने मिलेंगे, जॉइंट्स देखने मिलेंगे, बोन्स देखने मिलेंगे, जॉइंट्स देखने मिलेंगे, समझ रहे हो। तो मतलब इसके पास भी ह्यूमरस है, इसके पास भी कार्पेल है, मेटाकार्पेल है, समझ रहे हो। ये सारी चीजें किसके पास है, ह्यूमन के पास भी है, कैट के पास भी है, वेल के फिन में भी है, और बैट के विंग्स में भी है। बैट का जो विंग होता है जिससे वो उड़ता है, वो भी वो भी उसमें भी क्या प्रेजेंट है, ऐसे बोन्स है, छोटे छोटे जॉइंट्स हैं, बोन्स जॉइंट्स है, और ऐसे ऐसे बड़े बड़े यहाँ पे बोन्स प्रेजेंट है। देख रहा होगा, दिख रहा होगा ना आप लोग को बुक में, सही है। तो अब देखो अगर मैं इनके स्ट्रक्चर की बात करूं तो सबका स्ट्रक्चर सेम है, ठीक है। इसमें भी बोन्स है, ज्वाइन है, इसमें भी बोन्स ज्वाइन है, इसमें भी बोन्स ज्वाइन है, इसमें भी बोन्स ज्वाइन है, मतलब सबका स्ट्रक्चर क्या है, सेम है। बट अगर मैं फंक्शन की बात करूं तो सबके फंक्शन डिफरेंट है। जैसे ह्यूमन हैंड का फंक्शन क्या है, कोई भी चीज को लिफ्ट करने में, कोई भी चीज को पुल करने में। अभी मैं लिख रहा हूं तो उसमें मेरा ये हाथ यूज हो रहा है, सही है। अगर मैं कैट के फोरलिम की बात करूं तो इसका फंक्शन क्या है, चलने में, सही है, चलती है, कूदती है, जंप मारती है कैट, तो मजे करती है, सही है। तो वो किसका फीचर है, इस कैट के फोरलिम का उसका फंक्शन है। फिर अगर वही मैं व्हेल के फिन की बात करूं तो यहाँ स्विमिंग के लिए, ठीक है, तैरने के लिए फंक्शन होता है इसका। और बैट के विंग्स की बात करूं तो ये किसके लिए होता है, उड़ने के लिए हो रहा है, ठीक है। बैट का फीचर क्या है, उड़ने के लिए हो रहा है, समझ में आ रही बात। मतलब यहाँ पे सबका स्ट्रक्चर सेम है, सेम स्ट्रक्चर है, बट फंक्शन क्या है, डिफरेंट है। मतलब यहां से हम लोग एक चीज ये कंक्लूड कर सकते हैं कि जितने भी ऑर्गेनिजम्स है ना, ये जितने, देखो एक्चुअल में ये जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं सब मैमेलिया है, सब मैमल्स है, मैमेलिया से बिलोंग करते हैं ना, तो सारे के सारे मैमल्स है। इसका मतलब मैं ये कह सकता हूं, ठीक है, मैं ये कह सकता हूं कि ये सबके सब एक कॉमन एंसेस्टर से बिलोंग करते हैं, सही है। ये सबके सब एक कॉमन एंसेस्टर, मतलब इनका जो पूर्वज होगा वो एक कॉमन ही होगा, मतलब हम भी एक उसी ऑर्गेनिज्म से बने हैं, ठीक है, हम भी एक कॉमन एंसेस्टर से बने हैं, उसी एंसेस्टर से कैट भी बनी है, उसी एंसेस्टर से व्हेल भी बनी है, उसी एंसेस्टर से बैट भी बनी है, बट इनका जगह अलग अलग है, ठीक है। ये एयर में चले गए, बैट जो है वो एयर ही मीडियम इन्होंने अपना लिया, जो व्हेल थे वो वाटर में वापस चले गए। वापस क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि हम लोग आए भी थे वाटर से ही ना, हमारा एवोल्यूशन भी स्टार्ट कहां से हुआ था, वाटर से हुआ था, तो ये वापस वाटर में चले गए। ये कभी भी, ये हमेशा चार पैरों पे चलते हैं, ठीक है, और हम दो पैरों पे चलने लगे, तो हमारा ये इनका एवोल्यूशन अलग तरीके से हुआ। समझ में आई बात, समझ में आई बात, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है बच्चों कि इन सबका, ठीक है, इन सबका स्ट्रक्चर बड़ा ही डिफरेंट है, सॉरी सॉरी स्ट्रक्चर बड़ा ही सेम है, बट फंक्शन क्या है, डिफरेंट है। ऐसे ऑर्गन्स को हम लोग क्या बोलते हैं, होमोलोगस ऑर्गन, ठीक है। ऐसे ऑर्गन्स को हम लोग क्या कहते हैं, होमोलोगस ऑर्गन कहते हैं। समझ में आई बात, समझ में आई बात, होमोलोगस ऑर्गन क्लियर हुआ। होमोलोगस ऑर्गन, ऑर्गन मतलब क्या, structure are same but function are different, ठीक है, दिस इज डिफरेंट। समझ में आई बात, समझा? चलो नेक्स्ट पे आ जाओ, नेक्स्ट पे आ जाओ। Next is the analogous organ, analogous organ, ठीक है। एनालॉगस ऑर्गन मतलब क्या, ठीक उसका उल्टा, अभी जो हम लोग ने पढ़ा ठीक उसका उल्टा, मतलब structure are different but function are same, समझ रहे हो, ठीक उसका उल्टा। एग्जाम्पल क्या है, जैसे बैट के विंग है, ठीक है, बैट के विंग का अगर आप एग्जांपल देखोगे तो उसमें बोन्स प्रेजेंट है, बड़े सारे बोन्स। अभी मैंने आप लोग को बताया ना कि अगर आप बैट के विंग को देखोगे, ठीक है, बैट के पंख को देखोगे तो उसके अंदर क्या है, बड़े सारे बोन्स है, जैसे एक आपका ह्यूमरस मिल जाएगा, फिर आपको जॉइंट्स मिलेगा, फिर आपको एक स्ट्रक्चर मिलेगा, फिर आपको जॉइंट मिलेगा, फिर यहां से अलग अलग ऐसे स्ट्रक्चर मिलेंगे, सही है, जिसके वजह से बैट आपका फ्लाई कर पा रहा है। वही अगर आप बटरफ्लाई के विंग्स को देखोगे तो, कभी बटरफ्लाई देखी है? देखी होगी यार। अगर आप बटरफ्लाई के विंग्स को देखोगे तो एकदम पतले पतले विंग्स होते हैं, सही है, उनके अंदर नहीं होता बोन्स, उनके अंदर नहीं होते मसल्स, एकदम पतली पतली एकदम पतली सी शीट होती है, ठीक है। तो उसका विंग्स एक अलग ही शेप का होता है, देखा है, ऐसे उनका विंग्स होता है।
और ये ना ही बोन से बने हैं ना ही मसल से बने हैं, एक अलग ही स्ट्रक्चर से बने हुए, समझ रहे हो। तो इसका स्ट्रक्चर और इसके स्ट्रक्चर में जमीन आसमान का फर्क है। ये बोन्स और मसल से बना हुआ है ना, इसके बीच बीच में मसल्स होती है, यहाँ पे ऐसे मसल्स लगी हुई है पूरी पूरी यहाँ पे, लेकिन ये मसल से नहीं बनी हुई है, ये एक थिन शीट से बनी हुई है, शीट बोल लो या फिर कोई भी एक ऐसा स्ट्रक्चर बोल लो जिससे ये बना हुआ है। इसके अंदर ना मसल्स है ना ही बोन्स है, समझ रहे हो। तो मतलब इनका जो स्ट्रक्चर है वो बहुत ही डिफरेंट है, बहुत ही डिफरेंट है, लेकिन दोनों का काम क्या है, सेम है ना। इसका भी तो उड़ने का ही काम है और इसका भी तो उड़ने का ही काम है, ठीक है। बटरफ्लाई के विंग्स का काम क्या है, उड़ने का। बैट के विंग का काम क्या है, उड़ने का, समझ रहे हो। तो दोनों का स्ट्रक्चर भले ही डिफरेंट हो बट दोनों का फंक्शन क्या है, सेम। तो ऐसे ऑर्गन, ठीक है, ऐसे ऑर्गन जिसका स्ट्रक्चर डिफरेंट होता है बट फंक्शन सेम होता है, ऐसे ऑर्गन को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों, एनालॉगस ऑर्गन, ठीक है। ऐसे ऐसे ऑर्गन को हम लोग क्या बोलते हैं, एनालॉगस ऑर्गन। क्लियर है, समझ में आ गया? आप थोड़ा फास्ट फास्ट करते हैं यार, ठीक है, आ जाओ। नेक्स्ट है वेस्टिजियल ऑर्गन, थर्ड है वेस्टिजियल ऑर्गन, ठीक है। वेस्टिजियल ऑर्गन मतलब क्या? वेस्टिजियल ऑर्गन मतलब बच्चों ऐसे ऑर्गन जो हमारे बॉडी में प्रेजेंट है, ठीक है, हमारे बॉडी में प्रेजेंट है बट किसी काम के नहीं है। अगर वो हमारे बॉडी से निकल जाए ना तो भी हमारी बॉडी अच्छे से फंक्शन करेगी, समझ रहे हो, ठीक है। जैसे मैं आप लोगों को एग्जांपल देता हूं, एक एग्जांपल है वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स का, ठीक है, एक एग्जांपल है वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स का। अब ये क्या होता है, देखो आप लोग ने अगर लार्ज इंटेस्टाइन देखी हो, असली नहीं फोटो में, अगर आप लोगों ने लार्ज इंटेस्टाइन कुछ ऐसी होती है, ठीक है, और यहां से एनस होता है, सही है। तो अगर आप लोगों ने लार्ज इंटेस्टाइन का कुछ ऐसा फोटो देखा होगा तो हमेशा बच्चों इस हमारे बॉडी में जो लार्ज इंटेस्टाइन होता है ना, इस लार्ज इंटेस्टाइन के नीचे एक ऐसा छोटा सा ऑर्गन प्रेजेंट होता है, ठीक है। हमारे लार्ज इंटेस्टाइन के नीचे एक छोटा सा ऑर्गन प्रेजेंट होता है, जिस ऑर्गन को हम लोग क्या बोलते हैं, वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, या फिर सिर्फ अपेंडिक्स बोल सकते हो, चलेगा, ठीक है। तो हम लोग इसे क्या बोलते हैं, वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स। अब इसका काम क्या है, देखो आज के टाइम पे इसका कोई काम नहीं है, हमारे बॉडी में इसका कोई काम नहीं है। तो ये हमारे बॉडी में है क्यों? जब हम लोग स्टोनेज मैन में रहते रहा करते थे, मतलब जब हम लोग स्टोनेज मैन होंगे, ठीक है, उस टाइम पे हम लोग को चीजें जला, मतलब उस टाइम पे हम लोग को चीजें पकानी नहीं आती थी, हम लोग को आग जलाना नहीं आता था, ठीक है, हम लोग ने आग जलाना सीखा नहीं था, तो हम लोग जितनी भी चीजें खाते थे वो सारी चीजें रॉ खाते थे, सही है, मतलब कच्चा खाते थे। अगर मीट की भी बात करें ना तो मीट हम लोग कच्चा खा जाते थे, समझ रहे हो। तो कच्चे वाले मीट में ना बच्चों सेल्यूलोज होता है, जो कच्चा मीट है उसके अंदर सेल्यूलोज होता है, जिसे पचाना बहुत डिफरेंट डिफिकल्ट है, डिफरेंट नहीं बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट है। तो इसको पचाने के लिए हमारे पास एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन हुआ करता था जिसका नाम क्या है, अपेंडिक्स। तो अपेंडिक्स का काम क्या है, सेल्यूलोज को पचाना, जो कि रॉ मीट के अंदर होता है। पर आज क्या करते हैं हम लोग, पिछले अराउंड पांच हजार छह हजार साल से, ठीक है, हम लोग चीजों को क्या कर रहे हैं, चीजों को मोस्टली पका कर खा रहे हैं, ठीक है, चीजों को क्या कर रहे हैं, पका रहे हैं। तो जब भी आप चीजों को पकाते हो, ठीक है, तो आप क्या करते हो, उसका सेलुलोज उस हीट की वजह से ही तोड़ दे रहे हो। तो इसका मतलब हमें डाइजेशन करने में ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती हमारे बॉडी को, सही है। हम चीजों को पकाते क्यों हैं, ताकि हमारी बॉडी को मेहनत ना करनी पड़े ज्यादा चीजों को पचाने के लिए, समझ रहे हो। तो आज हम लोग जितनी भी चीजें खा रहे हैं ना, उसके अंदर ये सेलुलोज प्रेजेंट नहीं है, अगर है भी तो उसे हम लोग पहले से ही तोड़ के खा रहे हैं। जो भी लोग मीट खा रहे हैं, मांस खा रहे हैं, उनको बता दूं कि वो हम लोग क्या कर रहे हैं, जब आप चीज को पका रहे हो तो उसका सेलुलोज पहले से डाइजेस्ट हो जा रहा है, उसको टूट टूट जा रहा है, तो हमारी बॉडी को वो मेहनत करनी नहीं पड़ रही। इसका मतलब आज के टाइम पे इस अपेंडिक्स का कोई यूज नहीं है, समझ रहे हो। बट फिर भी ये हमारे बॉडी में है, बहुत ही छोटा सा है, पर इसका इसका लेंथ धीरे धीरे कम होते जा रहा है, साइज धीरे धीरे कम होते जा रहा है, पर ये अभी भी हमारे बॉडी में है। और साइंटिस्ट मानते हैं कि आने वाले टाइम पे ये हमारे बॉडी से एक्सटिंक्ट हो जाएगा, सही है। तो अब ये एक टाइम का ये भी हो सकता है ना, अब मैं बता सकता हूं कि ये एक टाइप का क्या है, एविडेंस है। इसका मतलब क्या है कि पहले हम ऐसे ऑर्गेनिज्म हुआ करते थे जो रॉ मीट खाते थे, मतलब हम लोग पहले स्टोनेज मैन थे, इसका मतलब पहले ऐसे ऑर्गेनिजम्स थे, आज अलग ऑर्गेनिज्म है, मतलब एवोल्यूशन हुई है, ठीक है। तो ये भी एक है, क्या है आपका, आ, हम लोग बोल सकते हैं एविडेंस है एवोल्यूशन का, ठीक है, ये आपका हो गया। फिर और भी बहुत सारी चीजें, जैसे कॉकेक्स, कॉकेक्स नामक एक बोन है जिसे हम लोग टेल बोन भी कहते हैं, ठीक है, जिसे हम लोग टेल बोन भी कहते हैं। ये कहां प्रेजेंट होता है, हमारा जो वर्टिब्रल कॉलम है ना, उस वर्टिब्रल कॉलम के सबसे लास्ट वाली जो हड्डी है ना, उसे कॉकेक्स कहा जाता है, ठीक है। इसे हम लोग टेल बोन भी कहा करते हैं। देखो पहले हमारे पास, पहले बोलते हैं ना हम लोग, पहले हम लोग बंदर थे, पेड़ों पे रहा करते थे, तो हमारे पास पूंछ हुआ करती थी। बट उसके बाद हम लोग नीचे उतरे, जमीन पे रहे, कॉलोनीज बना के रहने लगे, अलग अलग साथ में ग्रुपिंग फॉर्म करने लगे, तो हम लोग ने पेड़ों पर रहना छोड़ दिया, सही है। तो उसके बाद जो टेल है उसका कोई यूज नहीं था हमारे बॉडी से, तो धीरे धीरे टेल क्या हो गई, हमारे बॉडी से रिमूव हो गई। बट जिस बोन से वो टेल जुड़ी हुई थी ना बच्चों, वो बोन आज भी हमारे पास है, ठीक है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, कॉकेक्स। इसका मतलब ये कॉकेक्स ये प्रूफ है कि हमारे पास कभी ना कभी टेल हुआ करती थी। तो अगर कभी ना कभी हमारे पास टेल हुआ करती थी, इसका मतलब हम कभी ना कभी बंदर थे। तो अगर बंदर थे और आज इंसान है, मतलब एवोल्यूशन हुआ है, समझ रहे हो। ये एविडेंस है कि एवोल्यूशन हुई है, समझ रहे हो। और भी बहुत सारी चीजें हैं, और भी बहुत सारे अलग अलग वेस्टिजियल ऑर्गन्स हमारे बॉडी में प्रेजेंट होते हैं। जैसे हम लोग बोलते हैं कि हमारे बॉडी के जो हेयर्स है वो भी एक टाइप के वेस्टिजियल ऑर्गन ही है। क्यों? क्योंकि पहले हम लोग बिना कपड़ों के घूमा करते थे, सही है, तो बहुत ज्यादा सर्दियां हो गई, बहुत ज्यादा बारिश हो गई, जिसके वजह से हमारे स्किन में हेयर्स आते थे। तो वो हेयर क्या करते थे, हमारे स्किन को प्रोटेक्ट करते थे कड़कती धूप से, ठीक है, ठंडी से, बारिश से। तो ये सारी चीजें हमारे जो हेयर थे वो हमें प्रोटेक्ट कहा कर, प्रोटेक्ट किया करते। जैसे भालू होता है तो भालू तो नहीं कपड़ा पहनता, भालू तो नहीं आराम से स्वेटर पहन के बैठता है, वो तो नहीं करता। तो उसके पास क्या होते हैं, उसके स्किन हेयर्स होते हैं जो क्या करते हैं, उसके स्किन को प्रोटेक्ट करते हैं। तो ऐसे ही पहले भी हमारे पास हुआ करते थे, लेकिन आज आज हमारे पास स्वेटर से, मफलर से बहुत सारी चीजें हैं जिसे हम लोग पहनते हैं ठंडी के टाइम पे, गर्मी के टाइम पे, हर एक चीज करते हैं, समझ रहे हो। जिसके वजह से क्या हो रहा है कि आज उस जो हमारे बॉडी पे हेयर प्रेजेंट है ना, वो भी क्या हो चुके हैं, हमारे लिए वेस्टिजियल हो चुके हैं। समझ में आई बात, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे ऑर्गन्स हैं हमारे बॉडी में जो कि एज अ वेस्टिजियल ऑर्गन माने जाते हैं। क्लियर है, समझ में आ गई बात, ठीक है। ये जो ईयर पिना है, ये ईयर पिना है ना हमारे ऊपर ये वाला स्ट्रक्चर, ये भी बोलते हैं वेस्टिजियल ही है, क्योंकि ये हमारे लिए ज्यादा यूजफुल है नहीं। समझ में आ रही बात, ठीक है। तो ये हम हो गया किसका, वेस्टिजियल ऑर्गन का पार्ट। फिर नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें, नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो चौथा मॉर्फोलॉजी में है मॉलिक्यूलर एविडेंस। मॉलिक्यूलर एविडेंस, इसमें क्या है, ध्यान से देखो, मॉलिक्यूलर एविडेंस में देखो, सबसे इजी और सबसे सिंपल और सबसे सही मॉलिक्यूलर एविडेंस ये कहता है कि जितने भी ऑर्गेनिज्म इस दुनिया में वो सारे के सारे सेल से बने हुए हैं। सारे के सारे किससे बने हुए हैं, सेल से बने हुए हैं। आप भी सेल से बने हुए हो, मैं भी सेल से बने हुआ हूं, ठीक है। हमारे तुम्हारा जो पड़ोसी है वो भी सेल से बना हुआ है। साथ ही साथ आपके आपके घर पे जो डॉग होगा या फिर आपके एरिया में जो डॉग होगा वो भी सेल से बना हुआ है। आपके घर पे जो आ, कोई भी प्लांट लगा होगा वो भी सेल से बना हुआ है। मतलब इस दुनिया में जितने भी ऑर्गेनिज्म है, जितने भी बैक्टीरिया है, जो भी है, वायरसेस है, वो सब किससे बने हुए हैं, सेल से बने हुए। इसका मतलब क्या है कि उसके पास सेल था, वो आगे चल के क्या हुआ, इवॉल्व हुआ और हमारे पास भी सेल आया। समझ में आ रही बात? मतलब सेल होने का एक कारण है कि इसका मतलब एवोल्यूशन हुआ है। हर ऑर्गेनिज्म के पास सेल है ना यार। अगर अलग अलग ऑर्गेनिज्म बनाते, ठीक है, अलग अलग ऑर्गेनिज्म बनता, अगर एवोल्यूशन नहीं होती तो सबको सेल देने की क्या जरूरत है ना, सबको अलग अलग चीज दे देता। समझ में आ रही बात? ठीक है, तो ये भी एक एवोल्यूशन है कि सबके पास सेल प्रेजेंट है, इसका मतलब सबके पास क्या है, सब एवोल्यूशन क्या हुआ है, हुई है। फिर नेक्स्ट है बच्चों प्रोटीन्स, प्रोटीन्स या फिर अमाइनो एसिड। याद करो मैंने आप लोगों को फोर्थ लेसन में पढ़ाया था जेनेटिक्स के बारे में, याद है? जेनेटिक्स में क्या था, मैंने आपको बताया था कि कोई भी तीन कोडोन, कोई भी तीन कोडोन जिन्हें हम लोग ट्रिपलेट कोडोन बोलते थे, ये तीन कोडोन एक अमाइनो एसिड के लिए कोड करते हैं। जैसे मान लो एक है ए यू जी, ठीक है, एक कोडोन है ए यू जी, तो ए यू जी बच्चों हमेशा मिथायोनिन के लिए कोड करेगा। मिथायोनिन नाम का एक अमाइनो एसिड है, तो हमेशा उसी के लिए कोड करेगा वो। समझ में आ रही बात? ठीक है, अब ये आपके अंदर मिथायोनिन के लिए कोड करेगा। अगर मान लो आपके बॉडी में ए यू जी प्रेजेंट है तो मिथायोनिन के लिए कोड करेगा। सिमिलरली अगर कोई बैक्टीरिया भी प्रेजेंट है ना और उस बैक्टीरिया के पास भी ए यू जी प्रेजेंट है ना, तो उसके अंदर भी मिथायोनिन के लिए ही कोड करेगा। मतलब इस दुनिया में जितने भी ऑर्गेनिज्म है, जितने भी ऑर्गेनिज्म है, अगर उनके पास ए यू जी प्रेजेंट है, जो कि प्रेजेंट होता है ये सबके अंदर, ठीक है, जितने भी ऑर्गेनिज्म है अगर जिनके पास ए यू जी प्रेजेंट है एज अ ट्रिपलेट कोडॉन, तो उनके अंदर मिथायोनिन ही होगा, उस ये मिथायोनिन के लिए ही कोड करेगा, समझ रहे हो। मैंने बताया था ना कि ये सारे के सारे यूनिवर्सल हैं, ये क्या है, यूनिवर्सल, ठीक है। यूनिवर्सल मतलब क्या, मतलब जितने भी ऑर्गेनिज्म है उन सबके लिए कोड सेम होगा। जो कोड, जो अमाइनो एसिड आपके अंदर है वही सेम कोडोन वाले अमाइनो एसिड किसी बैक्टीरिया में होंगे, किसी डॉग के अंदर होंगे, किसी कैट के अंदर होंगे, किसी रैट के अंदर होंगे, समझ रहे हो। मतलब इस दुनिया में जितने भी ऑर्गेनिज्म है सबके अंदर सेम टाइप के अमाइनो एसिड प्रेजेंट है। तो ये भी तो एक प्रूफ है एवोल्यूशन का, मतलब उसके अंदर सेम अमाइनो एसिड है तो वहीं से हमारा भी एवोल्यूशन हुआ होगा। इसका मतलब सबके एंसेस्टर्स एक कॉमन ही होंगे ना, ठीक है, एक कॉमन एंसेस्टर से हम बिलोंग करते हैं, समझ लो। उसके बाद एक और चीज दी हुई है एटीपी। हम लोग को पता है एटीपी क्या होती है, एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है, एक एनर्जी करेंसी बोलते हैं ना हम लोग इसको। ये हमारे बॉडी का एनर्जी करेंसी है। अगर हमारे बॉडी को एनर्जी की कमी होती है तो हमारा बॉडी एटीपी को तोड़ता है और फिर हमें एनर्जी रिलीज करता है, सही है। हम खाना खाते हैं किस लिए, ताकि हमारे बॉडी में जो ग्लूकोज है वो अंदर जाए और उससे एटीपी का फॉर्मेशन हो, समझ रहे हो। तो ये एटीपी हमारे लिए एनर्जी है और सिर्फ हमारे लिए नहीं, आप आपके आसपास जितने भी ऑर्गेनिज्म है, इवन जो प्लांट्स है, प्लांट्स के लिए भी एटीपी ही एज अ एनर्जी सोर्स है, समझ रहे हो। तो मतलब जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं उन सबका कॉमन एंसेस्टर्स होगा, समझ रहे हो। तो ये जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं, जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं, ये हम लोग को ये बता रहे हैं कि जितने भी चीजें आपके बॉडी में प्रेजेंट हैं वही चीजें और भी दूसरे ऑर्गेनिजम्स के बॉडी में प्रेजेंट है। आपको एक बात बताऊं, जो चिंपैंजी होता है ना, चिंपैंजी का डीएनए और हमारा डीएनए ऑलमोस्ट 95% सेम होता है। हमारा जो डीएनए है और चिंपैंजी का डीएनए है वो ऑलमोस्ट कितना सेम है, 95% सेम है, समझ रहे हो। इसका मतलब क्या है कि वो और हम एक कॉमन एंसेस्टर से बिलोंग कर रहे हैं, मतलब उसका और हमारा पूर्वज एक सेम होगा, उसी से उसका भी एवोल्यूशन हुआ, उसी से हमारा भी एवोल्यूशन हुआ, समझ रहे हो, ठीक है, समझ में आ रही बात, ठीक है। तो कुछ ऐसी चीजें हैं, इसी चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, मॉलिक्यूलर एविडेंस, ठीक है, इसी चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, मॉलिक्यूलर एविडेंस। समझ में आई बात। तो यहां से आपका जो एविडेंस वाला पोर्शन है, एविडेंस वाला टॉपिक है, वो खत्म होता है, ठीक है। एक छोटा सा टॉपिक और है जिसे हम लोग कहते हैं स्पीसिएशन। कहां गया, हाँ, एक और छोटा सा टॉपिक है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, स्पीसिएशन। अब स्पीसिएशन मतलब क्या, स्पीसिएशन का नॉर्मल सा मतलब ये है बच्चों कि एक स्पीशीज से एक स्पीशीज से दूसरी स्पीशीज का फॉर्मेशन बनना, मतलब स्पीशीज नंबर वन से स्पीशीज नंबर वन में कुछ चेंजेस होंगे, उसका हैबिटाट चेंज होगा, उसका रिप्रोडक्टिव एबिलिटी चेंज होगा, रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन हो गया, कुछ भी चेंजेस होने की वजह से एक नई स्पीशीज बन जाएगी जिसे हम लोग क्या बोलेंगे, स्पीशीज नंबर टू, समझ रहे हो। तो इस प्रोसेस को जिससे एक स्पीशीज से आगे चल के दूसरी एक न्यू स्पीशीज का फॉर्मेशन होना, इस प्रोसेस को ही हम लोग क्या बोलते हैं, स्पीसिएशन। समझ में आई बात? स्पीसिएशन का मतलब समझ में आ गया। स्पीसिएशन मतलब क्या, एक नई स्पीशीज का फॉर्मेशन होना एक पहले एग्जिस्ट करती हुई स्पीशीज से। मान लो ह्यूमन से आगे चल के एक नई स्पीशीज बन गई, ठीक है, एक ह्यूमन से आगे चल के एक नई स्पीशीज बन गई, तो हमसे, हम प्री एग्जिस्टेंट स्पीशीज थे, पहले से एग्जिस्ट करती हुई स्पीशीज थे, हमसे एक नई स्पीशीज बन गई, तो इस प्रोसेस को मैंने क्या बोला, स्पीसिएशन। क्लियर है, समझ में आ गया? अब स्पीसिएशन कई तरह के होते हैं, ठीक है, कई तरह के होते हैं। आ जाओ एक एक चीज को एक एक बार डिस्कस करते हैं। स्पीसिएशन बच्चों एक होता है इंट्रा स्पेसिफिक, या फिर मैं आप लोगों को पहले यहाँ पे समझा देता हूँ, यहाँ पे मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है। तो जो स्पेसिएशन होता है वो दो टाइप का होता है, एक इंट्रा स्पेसिफिक और एक इंटर स्पेसिफिक, ठीक है। इंट्रा स्पेसिफिक मतलब क्या? इंट्रा स्पेसिफिक मतलब विद इन अ स्पीशीज, एक ही स्पीशीज से नई स्पीशीज बनेगी, एक ही स्पीशीज से नई स्पीशीज बनेगी और कोई स्पीशीज का यहाँ पे कंट्रीब्यूशन नहीं है, ठीक है। एक ही स्पीशीज वन एग्जिस्ट करती थी, मान लो कोई भी स्पीशीज ए है, उस ए से आगे चल के कोई एक नई स्पीशीज बन गई जिसका नाम मैंने बी रख दिया, समझ रहे हो? तो एक ही स्पीशीज से आगे चल के बी स्पीशीज बन गई, तो सिर्फ अगर एक ही स्पीशीज इन्वॉल्व है किसी भी नई स्पीशीज के फॉर्मेशन में, तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे? इंट्रा स्पेसिफिक। समझ में आ रही बात? वही इंटर स्पेसिफिक मतलब क्या? इंटर स्पेसिफिक मतलब दो अलग अलग स्पीशीज का इन्वॉल्वमेंट। अगर दो अलग अलग, मान लो ए स्पीशीज और बी स्पीशीज, दो अलग अलग स्पीशीज आपस में जुड़ी और उससे आगे चल के नई स्पीशीज बनी स्पीशीज नंबर सी, तो हम लोग क्या बोलेंगे? It is a inter specific. Inter specific मतलब क्या? दो अलग अलग स्पीशीज का इन्वॉल्वमेंट। इंट्रा स्पेसिफिक मतलब क्या? एक ही स्पीशीज का इन्वॉल्वमेंट, सही है। अब इंट्रा स्पेसिफिक आगे चल के दो पार्ट में डिवाइडेड है, एक एलोट्रॉपिक सॉरी एलोपैथिक और एक है सिम्पैट्रिक। समझाता हूं आप लोग को, यहाँ पे आ जाओ समझते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इंट्रा स्पेसिफिक मतलब क्या। अभी मैंने आप लोगों को बताया इंट्रा स्पेसिफिक मतलब क्या, एक स्पीशीज से एक नई स्पीशीज बनना, ठीक है। सॉरी यहाँ पे बी लिख देना चाहिए था। एक स्पीशीज से एक नई स्पीशीज का फॉर्मेशन होना जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, इंट्रास्पेसिफिक। अब इसके दो एग्जाम्पल हैं, ठीक है, इसके दो एग्जाम्पल हैं, एक है एलोपेट्रिक, एलोपेट्रिक और एक है सिम्पैट्रिक, ठीक है, यही है ना, देख लेते हैं एक बार। हम्म, एक है एलोपेट्रिक और एक है सिम्पैट्रिक। एलोपेट्रिक मतलब क्या? एलोपेट्रिक मतलब एक स्पीशीज में एक जियोग्राफिकल आइसोलेशन हो, ठीक है, एक स्पीशीज में एक जियोग्राफिकल आइसोलेशन हो, जियोग्राफिकल आइसोलेशन हो और उससे आगे चल के एक नई स्पीशीज बने। जैसे मैं आप लोगों को एग्जांपल देता हूं, मान लो एक जो मैंने आप लोग कल एग्जांपल दिया था वो एग्जांपल वैलिड है यहाँ पे। मान लो एक पहाड़ है, ठीक है, इस पहाड़ के ऊपर माइस की कुछ स्पीशीज रहती है, एक पहाड़ है बड़ा सा और इस पहाड़ के ऊपर माइस की काफी सारी स्पीशीज रहती है, काफी सारी, काफी सारी, ठीक है, काफी सारी एक ही स्पीशीज रहती है, सिंगल स्पीशीज, जितने भी माइस है वो सेम स्पीशीज से बिलोंग करते हैं। अब मान लो यहाँ पे अर्थक्वेक आ गया, ठीक है, यहाँ पे क्या आ गया, अर्थक्वेक आ गया। अब अर्थक्वेक आने की वजह से ये वाला जो ये जो वाला पहाड़ है ना, ये टूट गया दो हिस्सों पार्ट में, ठीक है, दो इक्वल पार्ट में टूट गया, इक्वल तो नहीं कितने भी पार्ट में, और यह वाला पार्ट, ये वाला पार्ट थोड़ा सा दूर चला गया, ये वाला पार्ट थोड़ा सा दूर चला गया, और दोनों के बीच में बच्चों एक खाई आ गई, दोनों के बीच में क्या आ गई, एक खाई आ गई, एक रास्ता आ गया, जिसकी वजह से यहाँ के जो माइस हैं वो यहाँ नहीं जा सकते और यहाँ वाले जो माइस हैं वो यहाँ नहीं जा सकते। तो यहाँ पे एक जियोग्राफिकल आइसोलेशन हो गई। जियोग्राफिकल आइसोलेशन समझ रहे हो, मतलब यहाँ पे ज्योग्राफी अलग अलग हो गई लोगों की, सही है। यहाँ वाले ऑर्गेनिज्म यहीं रह गए, वो यहाँ पे नहीं जा पा रहे हैं, इस वाले पोर्शन पे नहीं जा पा रहे, और यहाँ वाले जो माइस थे, यहाँ वाले जो माइस थे वो यहीं रह गए, यहाँ पे नहीं जा पा रहे, सही है। अब यहाँ वाले जो माइस होंगे वो इधर ही मेटिंग करेंगे, इधर ही इधर ही रिप्रोडक्शन करेंगे और यहाँ से नई स्पीशीज मतलब नया ऑर्गेनिज्म बनाएंगे। सिमिलरली यहाँ से यहाँ वाले जो ऑर्गेनिज्म थे वो इधर ही मेटिंग करेंगे और यहाँ से एक नई पॉपुलेशन बनाएंगे, समझ रहे हो। अब ये स्पीशीज और ये स्पीशीज कभी भी नहीं मिलेंगी, क्यों? क्योंकि यहाँ पे इसके बीच में क्या आ चुका है, एक दरार आ चुकी है, एक, एक आइसोलेशन आ चुका है, मतलब ये यहीं पे आइसोलेट हो गए, ये यहीं पे आइसोलेट हो गए, समझ रहे हो। तो इससे होगा क्या, इससे ये होगा बच्चों, जब दोनों का हैबिटाट चेंज होगा, जब दोनों का जगह चेंज होगा, समझ रहे हो, जब दोनों का अलग टाइप से एवोल्यूशन होगा ना, तो यहाँ पे अलग अलग स्पीशीज भी बन जाएगी। तो एक स्पीशीज यहाँ पे बन जाएगी और एक स्पीशीज यहाँ पे बन जाएगी। समझ में आई बात? समझ में आई बात मैंने क्या बोला? तो ज्योग्राफिकल आइसोलेशन की वजह से दो अलग अलग स्पीशीज का फॉर्मेशन होना ही क्या कहलाता है, allopatric intra specific, allopatric intra specific speciation, ठीक है, allopatric intraspecific speciation. Intraspecific समझ में आ गया ना, एक ही स्पीशीज से एक नई स्पीशीज बनना, इंट्रास्पेसिफिक। एलोपेट्रिक मतलब क्या, ज्योग्राफिकल आइसोलेशन से, ठीक है, ज्योग्राफिकल आइसोलेशन की वजह से एक स्पीशीज से एक नई स्पीशीज बन गई, ये हो गया। उसके बाद हम लोग बात करते हैं सिम्पेट्रिक की। सिम्पेट्रिक मतलब क्या, सिम्पेट्रिक में बच्चों ज्योग्राफिकल आइसोलेशन नहीं होती, ठीक है। यहां पे अगर हम लोग ज्योग्राफिकल आइसोलेशन की बात करें तो वो यहां पे नहीं होता। विदाउट ज्योग्राफिकल आइसोलेशन अगर एक स्पीशीज से दूसरी स्पीशीज बन रही है तो वो कहलाएगी सिम्पैट्रिक स्पीसिएशन, ठीक है। आ जाओ एक एग्जांपल समझते हैं इसको भी। देखो यहाँ पे देखो एटीज का टाइम था, एटीन्थ सेंचुरी का टाइम था, ठीक है। एग्जाम्पल दिया हुआ है आपके बुक में, एटीन्थ सेंचुरी अमेरिका का टाइम है। अमेरिका में पहले एप्पल के पेड़ एग्जिस्ट नहीं करते थे, ठीक है। अमेरिका में पहले एप्पल के पेड़ एग्जिस्ट नहीं करते थे, तो उनको यूरोप से लाया गया था, यूरोप से नए नए एप्पल के बीज लाया गया था, उनको बाद में अमेरिका में उगाया गया। तो पहले पहले जब एप्पल के पेड़ एग्जिस्ट नहीं करते थे तो यहाँ पे कुछ पेड़ हुआ करते थे पीस के, ठीक है, पीस के कुछ पेड़ हुआ करते थे, और इस पीस के पेड़ पे कुछ यहाँ पे फ्लाइज एग्जिस्ट करते थे, ठीक है। यहाँ पे कुछ फ्लाइज थी, तो थोड़ा अच्छे से बनाते हैं। यहाँ पे ऐसी कुछ फ्लाइज रहा करती थी इस पीस के पेड़ पे, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पे बहुत सारी, बहुत सारी रहती थी, ठीक है, यहाँ पे रहती थी इस पीस के पेड़ पे। फिर कुछ टाइम बाद लोगों ने क्या सोचा कि यार एप्पल को भी इंट्रोड्यूस किया जाए, तो इसी के बाजू में एक नया पेड़ लगा दिया गया जो कि एप्पल का पेड़ है। ये किसका पेड़ है?
एप्पल का पेड़ है, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ फ्लाइज जो थी ना, फ्लाइज मतलब समझते हो ना, जो मक्खियां हमारे घर में आती है, ठीक है, वो तो हाउस फ्लाइज हो गई, ऐसे कुछ बहुत सारी मक्खियां हैं। तो ये वाली मक्खियां यहाँ से कुछ ने क्या सोचा कि यार यहाँ पे एक नया पेड़ है, ठीक है, यहाँ पे भैया एप्पल लगे हुए हैं, बहुत सारे सुंदर सुंदर मीठे मीठे क्या लगे हुए हैं, एप्पल लगे हुए हैं, तो चलो एप्पल खाया जाए, ठीक है, चलो क्या किया जाए, एप्पल खाया जाए। तो यहां से कुछ मक्खियां उड़ के, यहां से कुछ मक्खियां उड़ के कहां चले गए, यहां पे चले गए, इस वाले पेड़ पे आ गए, ठीक है। कुछ को यार एप्पल पसंद आए, कुछ को नहीं पसंद आए, जिनको नहीं पसंद आए वो लौट गए इस वापस पीस के पेड़ पे, जिनको पसंद आए वो यहीं रहने लगे, सही है, जो, जो कहा यहाँ रहने लगे, यहीं पे रहने लगे, सही है। मतलब कुछ मक्खियां अब इस पेड़ पे रह रही हैं, कुछ मक्खियां अब इस पेड़ पे रह रही हैं, सही है। मैंने उसके बीच में कोई ज्योग्राफिकल आइसोलेशन डाली क्या? मैंने इनके बीच में कोई पहाड़ ला दिया क्या? मैंने इनके बीच में कोई अर्थक्वेक ला दिया? नहीं, मैंने सिर्फ यहाँ पे एक पेड़ लगा, यहाँ पे एक पेड़ लगाया। अब यहाँ की कुछ मक्खियां उड़ के यहाँ चले गए जिनको एप्पल पसंद आ रहे हैं, समझ में आ रही बात। अब यहाँ वाली जो मक्खियां वो इधर ही मीटिंग करेंगी, क्यों? देखो मक्खियों में तो ऐसा नहीं होता ना, जैसे हमारे अंदर ऐसा होता है नहीं कि यार वो उस वाले पेड़ पे, ठीक है, आ, मेरी गर्लफ्रेंड है या फिर मेरा बॉयफ्रेंड है उस वाले, आ, उनके अंदर ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ वाली जो मक्खियां थी वो सिर्फ यहीं पे मीटिंग करती, यहाँ वाली मक्खियां सिर्फ यहीं पे मीटिंग करती, यहाँ वाली मक्खियां यहाँ पे मीटिंग करती, समझ रहे हो। तो ये स्पीशीज तो ऐसी रह गई, लेकिन इनका हैबिटाट चेंज हो गया, इस स्पीशीज का क्या हो गया, हैबिटाट चेंज हो गया, जिसकी वजह से यहाँ पे फ्लाइज की एक नई स्पीशीज एग्जिस्ट आ गई। मतलब यहाँ पे इस फ्लाइज की एक न्यू स्पीशीज, एक न्यू स्पीशीज फॉर्म हो गई। क्यों? क्योंकि इन जो मक्खियां यहाँ पे आई थी ना, उनका हैबिटाट चेंज हो गया इनसे, समझ रहे हो। ये अलग खा रही है, एप्पल खा रही है, ये पीस खा रही है, समझ रहे हो। तो इनका हैबिटाट चेंज हो गया और इनका हैबिटाट वैसा ही रह गया, समझ रहे हो। तो ये पहले वाली स्पीशीज थी, इस पहले वाली स्पीशीज से इस एक नई फ्लाइज की स्पीशीज बन गई विदाउट एनी ज्योग्राफिकल आइसोलेशन, बिना किसी ज्योग्राफिकल आइसोलेशन के, समझ रहे हो। इस टाइप के स्पीसिएशन को हम लोग क्या बोलते हैं, इस टाइप के स्पीसिएशन को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों, that is sympatric, sympatric intra specific specific isolation, sorry speciation, speciation. Clear है? समझ में आ गया? समझ में आ गया? तो ये दो चीजें हम लोग को समझ में आ गई, ठीक है। हम लोग को एलोपेट्रिक समझ में आ गया, हम लोग को सिम्पेट्रिक समझ में आ गया, सही है। आ जाओ यहाँ पे, हम लोग को एलोपेट्रिक समझ में आ गया, हम लोग को सिम्पेट्रिक समझ में आ गया। एलोपेट्रिक मतलब क्या, जहां पे जियोग्राफिकल, जहां पे जियोग्राफिकल आइसोलेशन की वजह से एक नई स्पीशीज फॉर्म हो, वो एलोपेट्रिक है। जहां पे विदाउट एनी जियोग्राफिकल आइसोलेशन, ऐसे ही एक स्पीशीज उड़ के यहां से वहां चली गई, ठीक है, वो क्या है, सिम्पेट्रिक आइसोलेशन। बात करते हैं बच्चों इंट्रा स्पेसिफिक की, आ जाओ बात करते हैं इंट्रा स्पेसिफिक।
इंट्रा नहीं inter, sorry sorry inter specific, intra तो हो गया ना, इंटर स्पेसिफिक। तो मैंने क्या बताया आप लोग को इंटर इंटर स्पेसिफिक के बारे में? इंटर स्पेसिफिक मतलब, ठीक है, इंटर स्पेसिफिक मतलब ऐसी स्पीशीज, ठीक है, दो अलग अलग स्पीशीज मिलके, मान लो एक स्पीशीज है, बी एक स्पीशीज है, दो अलग अलग स्पीशीज मिलके एक नई स्पीशीज का फॉर्मेशन कर रही हैं, ठीक है, दो अलग अलग स्पीशीज मिलके एक नई स्पीशीज का फॉर्मेशन कर रही हैं, वो है इंटर स्पेसिफिक। जैसे इंटर इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन होता है ना हमारे स्कूल्स में, कॉलेजेस में, सही है, इसका मतलब क्या, अलग अलग स्कूल के बच्चे आते और कॉम्पीट करते। इंट्रा स्पेसिफिक कंपटीशन मतलब क्या, हमारे ही स्कूल के बच्चे कंपटीशन करते, तो वो मैंने आप लोगों को पढ़ा है। इंटर मतलब क्या, अलग अलग स्पीशीज, अलग अलग स्कूल के बच्चे, अलग अलग स्पीशीज आगे आगे चल के एक नई स्पीशीज का फॉर्मेशन कर रही है, तो वो क्या होता है, that is intra specific, sorry inter specific speciation. देखो मैं आप लोगों को एग्जांपल देता हूं, यदि अगर आप फीमेल हॉर्स, ठीक है, यदि आप फीमेल हॉर्स और मेल डोंकी, ठीक है, यदि आप फीमेल हॉर्स और मेल डोंकी की आपस में शादी कराओगे, ठीक है, मतलब आकर आपस में फॉर्मेशन कराओगे, कॉपुलेशन कराओगे, ठीक है, तो यहां से एक नई स्पीशीज बनती है। ना वो जो स्पीशीज बनेगी, इनका जो बच्चा होगा, ना वो हॉर्स होगा, ना वो डोंकी होगा, वो एक नई स्पीशीज होती है बच्चों, जिसे हम लोग कहते हैं म्यूल। जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, म्यूल। इसे हिंदी में खच्चर भी बोलते हैं, सुना होगा आप लोग ने, गांव जो बच्चे थोड़े से नॉर्थ इंडियन साइड के ना, उनको पता होगा कि इसे खच्चर भी बोलते हैं, खच्चर, ठीक है। तो अगर आप फीमेल हॉर्स और मेल डोंकी की अगर शादी करवाओगे तो वहां से जो बेबी आएगा ना, वो आता है म्यूल, जो कि एक अलग स्पीशीज है, समझ रहे हो। तो एक स्पीशीज ए, एक स्पीशीज बी, अगर इन दोनों से आगे चल के एक अलग ही स्पीशीज बन रही है, ठीक है, तो इस चीज को हम लोग क्या बोलेंगे, इंटर स्पेसिफिक स्पीसिएशन, ठीक है। हालांकि ये जो म्यूल होता है ना, ये जो म्यूल होता है ये स्टेराइल होता है। स्टेराइल मतलब क्या, ये आगे चल के, ये जो म्यूल है ये आगे चल के बच्चे नहीं पैदा कर सकता, ठीक है, ये स्टेराइल होता है, इसके पास खुद के कोई रिप्रोडक्टिव ऑर्गन नहीं होते, होते भी हैं तो वो एक्टिव नहीं होते, समझ रहे हो। तो ये स्टेराइल है, ये बच्चे पैदा नहीं कर सकता, समझ रहे हो। अगर फीमेल हॉर्स और मेल डोंकी को आप फ्यूज कराओगे, शादी करवाओगे, तो वहां से म्यूल बनता है, खच्चर बनता है, जो एक नई स्पीशीज है। क्लियर है? तो ये इसे हम लोग क्या बोलते हैं, inter specific speciation. I hope आप लोग को क्लियर चीजें हो गई होंगी, ठीक है। I know lecture video थोड़ा सा बड़ा हो गया है, बट कोई बात नहीं। अगर आप लोग ने यहां तक वीडियो देखा है तो वीडियो को लाइक जरूर से कर दें, ठीक है, बिना लाइक के कोई नहीं जाएगा। चैनल पे नए हो तो वीडियो को सब्सक्राइब कर दो, सॉरी चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और हमारा जो चैनल का आ, क्या बोलते हैं उसको, बेल आइकन है, ठीक है, बेल आइकन भूल गया था, कोई बात नहीं, जो बेल आइकन है उसको ऑल पे सेट कर देना, ठीक है, ताकि जब मैं नए वीडियोस अपलोड करूं हमारे कॉलेज हमारे क्लास में कोई भी नया वीडियो अपलोड हो तो आप लोग को फटाक से आपके फोन पे मिल जाए। क्लियर है? सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नई नई चीजें डिस्कस करते हुए, तब तक के लिए कीप स्टडिंग।